सद्गुरु भक्ति बचन अठार्वा शबत आठ्वा गुर की मौज रहो तुम धार गुर की रगास मालो यार यह बाने हजूर स्वामें जी महराज की बानी है फर्माते हैं गुरु की मौज रहो तुम धार गुरु की रजा समालो यार अब हम देखें ले एक गुरु क्या है जिसकी मौज में हम रहें और जिनकी रजा में हम रहें गुरु एक नहायत अच्चरज हस्ती है जो के एक ही वक्त यहां भी है और वहां भी है एकी वक्त इंसानी लेवल पर भी है इस पर्थवी पर भी है और सच खंड में सत्पुरु के पास भी है ऐसी अच्चरज हस्ती संत सत्गुरु होते हैं यानि बे मिसाल हैं यूनिक है उन जैसा और कोई नहीं है वह समरत है दयाल है हर जगा शब्द सरूप में है सेवक का उसके पैदा होने से पहले ही खाल उसको मालूम है अगल यानि आद से इनको मालूम है कि ये आत्मा क्या है और आगे चल के क्या बनेंगी जब सेवक उनके सामने आ जाते हैं तो एक नजर से उनको अबल से आखर तक उस सेवक का सब कुछ मालूम हो जाता है बुराब्दी भलाब्दी लेकन वो बताते नहीं हैं परदे पोशी करते हैं छुपाते रखते हैं अगर वो हमारी बातें जाहर कर ले रें तो कोई उनके आगे भी नहीं जाएका उनको यह आशा है उमीद है कि एक न एक दिन ये सेवक ठीक हो जाएका अब सक्गुर का कभी सिक्ष को इम्तिहान यानि परिच्षा नहीं लेनी चाहिए एक अलफ दे परने वाला इन एप पीएशडी वाले की अगर इंतिहान लेगा तो हम कहेंगे के ये बेवकूफ है ऐसे ही संतों को हम अपनी बुद्धी अकल चत्राई इंटेलिक्ट से पैच्छान नहीं सकते हैं वो अकल से उपर हैं वहां तक जहां तक अकल जाती है वहां से ये उपर है तो उनका इंतिहान नहीं ना चाहिए कई लोग इंतिहान लेते हैं कई बाते मैंने सुनी भी है मगर कभीज साहिब ने एक जिकर किया है के बनारस के शहर में दो पंड़क रहते थे नवजवान एक का नाम था जीवा दूसरे का नाम था तत्वा दोनों ने ये सेचा के अपने को गरूब खरूब जरूब करना चाहिए मगर ऐसा आमल गरूब करना चाहिए जो इनके नजर में नहीं आता था इनों ने वीचारा कि भाई हम अगी बुड़े उमर बड़ी होती जाती है कब हम मर जाएंगे तो जल्दी जल्दी कुछ करना चाहिए दोनों ने ये वीचारा कि एक दरख्त की तहनी यानि के वन जी टारी एक दरख्त की तहनी हम लेते हैं असुक जावे फिर हम अपने दर्वादे के पास में रखते हैं जितने सादू लोग यहां से गुजरते हैं उनकी हम सेवा करेंगे ठिलाएंगे, ठिलाएंगे, पाउं दबाएंगे फिर उनके पाउं दोके वो पानी इस तहनी पे लगाएंगे अगर तहनी ताजी हो गई माना हरे पत्ते उसमें निकल आए तो हम समझेंगे कि ये सचा संत है आई इसके पास मातमा सादू वगेरा आए पानी ये पाउ ढोके उसके लगाते गए मगर कोई तहनी हडी हुई ने एक दन कभी साब वहां से गुदरे उनको भी उन्होंने नमसकार किया घर में ले गए सेवा की और पाउं क्या पानी उनका लेके और तहनी पे लगाए जब कभी साथ जा रहा था तो वो तहनी को अच्छी तरह से देख रहे थे कि उसमें हडे पते आए के नहीं कभी साथ ने उन से पूछा भाई ये तहनी सूकी अपने दर्वादे पर आपने क्यों रखी है कहते हैं माराज आप से क्या चुपाना है सच तो ये है कि हमको गुरू करना है पता नहीं है कि सच्चा कौन है और न सच्चा कौन है हमने ये सोचा कि पाउं का पानी लगाएंगे जब टहनी में हरा पता आएगा तो वो सच्चा कौन है तो कभी साथ बोले तर तू टहनी को अच्छी तरह से आप देखो तो से उन्होंने अच्छी तरह से देखा कि हड़े हड़े पक्ते उसमें ताजे निकल आए उस वक्त दोनों ने कभीर साथ के पाउं को पकर लिया और बोले आप हमको सचे संत मिल गए हैं और आप हमको नाम की बख्षिश करो खेर कभीर साथ ने उनको नाम की बख्षिश की कभीर साथ ने उनको बोला कभी किसी साथ या संत का इमतिहा नहीं लेना इसकी ये माना है कि आपको कोई रिदी सदी देखनी है आपको परमात मा के मिलने का शौक नहीं है आपको करामत देखनी थी तो आप करामत को पसंद करते हैं सादू को पसंद नहीं करते हैं लेकिन सादू की जात परमेश्वर की जात होती है अब तुमने संतों का इम्तियान लिया है तुमारा भी इम्तियान लिया जाएगा सावधाम रेना तो ये साखी बड़ी है और टाइम कम है इनका इम्तियान लिया गया था वो ये था के इनों ने शादी की बाल बच्चे हुए जब इनकी लर्कियें और लर्के बड़े हुए तो घर वालों ने यानि गाउँ वालों ने ये कहा कि ये मुसल्मान इसका मुर्षद है ये हिंडू हैं पंड़त हैं इनका मुर्षद मुसल्मान है क्योंके कबीर साथ मुसल्मान था हम इन से लेन देन बंग कर देंगे तो ना इनकी लड़की होगे ना इनका लड़का होगे ना खाना फीना ना समाज में आना जाना शादी बगएरा कुछ ने फिर कभी साथ ने इनकी लाज़ रख दी खतम अपनी मुराद ये है कि संतों का इंतहां लेना नहीं चाहिए क्योंकि हम नहीं जानते हैं कि संत क्या चीज़ है कर लोग बोलते हैं मेरा अगर समझो बीबी को एक पती बोलता है तुमारा गुरू तबी सच्चा करके मानूंगा जब मेरा फलाना काम होए ऐसी बहुत बाते हैं उती रहती हैं लेकन ये बातें जिनको परमेश्वर के मिलने की चाहना है वो नहीं करते तो अपने लिए इतना काफी है कि इंतहान नहीं लेना संत अरिस्वामी ली महराज की ये बानी है वीचार ने के योग्य है कैते हैं कि जब संत किसी को नाम बख्ष देखने है सचा संत उसी दिन से उस आदमी की जिन्दगी का पूरी एड्मिनिस्ट्रेशन अपने हाथ में ले ले लेते हैं उनका जो रिकॉर्ड धरमडाय के पास है या लेकराज के पास है वो अपने पास रख देते हैं कुछ भी करेंगे लेकिन संत करेंगे उसके जीवन में और कोई कुछ नहीं करेगा अभी वो संतों का बन गया संत सारी उनकी हर तरह से एड्मिनिस्ट्रेशन इंतजाम जिन्दगी का करेंगे तो कहते हैं गुरू की महजद रहो तुम धार इस वास्ते एप्यारा गुरू की मौजद में रहो गर्मी करे उसकी मौजद है अभी मौजद लवज का मतलब क्या है अंग्रेजी में उसका कोई लवज है नहीं थोड़ा समझाने के लिए ये है के वाटेवर इस हिस प्लेयर या जो उसकी मूड है मगर ये भी बराबर नहीं है उनकी मौज माना लहर लहर जो समंदर में है उसको भी कहते हैं मौज तो ये संतों की मौज जो भी है सिक को उसको मानना चाहिए उसके अनुशार चाहिए जो वो चाहें उसके अनुशार चाहिए क्यूंकि वो उनके जिन्दगी और मौत और सचक खंड कर लेने के जवाबदार हैं अब कहते हैं उनका मकसद ही ये है जो कुछ सिख्ख के जिन्दगी में आएगा मकसद ये है कि इस सिख्ख को मैं इस तरह से भी साफ करूँ, निरमल करूँ, पाक करूँ, पविस्तर करूँ और हरी के गोद में सच खंड में ले चाऊँ ये उनका मकसद उनको अपना कोई गरद नहीं है, कोई चीज चाहते नहीं है सरसंगी का हित चाहते हैं, भला चाहते हैं, फाइदा चाहते हैं इस वाज़ के कहते हैं, उनकी मौज में रहो फिर कहते हैं, गुरू की रजा समालो यार कि तेरी जंदगी में गर्मी आजावे, सर्दी आजावे, बर्षात बहुत हो जावे, नुकसान हो जावे, पैदा हो जावे, कुछ भी हो जावे, तू समझो के ये मेरे सत्गुर ने बेजा है, ये उनका भाना है, शिकायत जिसका नाम है, वो ना, बिल्कुल ना, बहुत गर्मी है, हम कहते हैं हाय, बहुत गर्मी है, पिछले बरस एतनी गर्मी नहीं हुई, पिछले पांच बरस में भी एतनी गर्मी नहीं हुई, अब बहुत गर्मी है, बोलने से गर्मी कम नहीं होगी, गर्मी तब कम होगी जब वो चाहेगा, हमारी शिकायत से कुछ नहीं होगा लेकिन हम अपनी शिकायत से ये परस्थ करते हैं कि ऐ प्रभू तू गल्टी कर रहा है हम तुमारे बचे हैं इतनी गर्मी क्यों कर रहा है ये हमारा काम नहीं है उसकी शिकायत करना हमारा काम नहीं है जो कुछ प्रभू करता है वो ठीक ही करता है और करता भी वो ही है और कोई नहीं करता है मैं जो आपको अर्श कर रहा हूँ ये कहना आसान है बोलना भी आसान है सुनना भी आसान है मगर करना बहुत मुश्किल और कठन है तो फिर देखिए एक उसकी मौज में रहना एक उसकी रजा पे राजी रहना रजा पे राजी रहना महा कठन चीज़ है मगर जो रजा में राजी रहता है वो एक दन रब में रम जाता है मस्जूब हो जाता है रब पा हो जाता है क्यूंके जब वो पहता है वाह जी हरी इंच्छा तेरा भाना मीच्छा लागे ये कोई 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 करेगा हमारे जैसे आम, सरसंगी, शिकायत से बढ़े हुए है, शुकर से नहीं बढ़े हुए है अपने को तो कहना चाहिए शुकर है, कि इस से ज़्यादा गर्मी नहीं पी है, इस से ज़्यादा बरसात नहीं पी है किसे ज़्यदा गरीबी नहीं भीए इससे ज़्यदा बीमारी नहीं भीए शुक्र है एक मुसलमान फकीर था उसके पाउं में एक फूड़ा निकला किसी आदमी ने उसको कहा कि भाई परमातमा को प्रासना कहो तेरा फूड़ा निकल जायगा कहता है मैं तो परमातमा को शुकर कर रहा हूँ उसने बोला क्यूं? कहता है इस वास्ते के उसने थोड़ा मेरे पाउ में दिया है अगर मेरी आध में देता था तो देखिए संत कैसे देखते हैं फकीर कैसे देखते हैं जो उनको प्यार करते हैं वो शिकवा नहीं करते जो प्रेमी है वो शिकायत नहीं करता जब से प्रेमी बना तब से शिकायत बन कर दी कहते हैं तो रूँ मैंने तेरी शरं ली है सुखी रखो तेरी महरबानी है दुखी रखो तो भी कुछ नहीं करूँगा लात मार के निकाल देओगे वापस आ जाओंगा क्यूंके और मेरे लिए कोई धाव नहीं कोई अस्थान नहीं कोई जगा नहीं लेकर इस बार से हम जूड है हम को स्वामी जी महराज कहते हैं कि सुख को कैसे होना चाहिए अपने को मती कर दे ले तब इस मारग में साहिब के पास पहुँचेगा अब देखे आगे क्या रहते है गुरू की मौज रहो तुम नार गुरू की ररा समालो यार गुरू जो कहें सो फित कर जाना गुरू जो कहें सो चित धर माना कहते तेरी जिन्दभी में जो कुछ गुरू करता है तुमारे भले लिए करता है उनकी अपनी कोई गर्ज नहीं है वो आप से कुछ चाहता नहीं है लेता नहीं है तेरे भले के लिए वो जो मुनास्ब समझता है वो काम करता है एक ससंगी था एक मेहना विस्तरे पर सोया हुआ था मरने से पहले तो कुछ स्क बड़े माराजी के जमाने की बात है कुछ स्क बड़े माराजी के पास गए कहने लगे सचे पाशा खलाना सिंग जो है इतना बड़ा सेवादार लंगर में एक आदमी इतनी भड़ी चावल उठाता था आग के नजदी काम करता था साड़े छे फुट लंबा था तकरा था जब ससंग घर बना था इस एक में ससंग घर का गर्डर का एक बाजू उठाता हजूर ऐसा सेवादार एक मेहना बस्तरे पे बीमार पड़ा है हजूर ऐसे सेवादार का ये हाल है तो हमारा क्या हाल होगा मारा जी ने बोला भाई तुम उसके पास जाओ उससे पूछ के आओ कोई उसको सूड है, कोई डर्द है, कोई कश्ट है, कोई तकलीफ है वो उसके पास गए उनको बोला वही कोई सूड, डर्द, तकलीफ, कश्ट है वो ताब बिलकुल नहीं बस इतना है के बिस्तरे पे पड़ाऊं ना कोई गर्द है, ना कोई सूड है, ना कोई कश्ट है, कुछ नहीं फिर वो माराजी के पास आए बुले माराजी वो तो ऐसा कहता है कहता है हाँ, इसने बहुत सेवा किया मैं इनको इसी जनम के बाद दूसरा जनम नहीं देंगा थोड़े इसके जो बाती करम रहते हैं मैं चाहता हूँ, कि ये भोग के साफ हो जाए नर्मल हो जाए, पीन हो जाए और इसको मैं ले जाऊँ तो वो जो कश्ट देते हैं कहते हैं, गुरू जो करें, सो हित कर मान कहते हैं, तुम्हारा भला हित यानी भला सो हित कर जान, गुरू जो कहें, सो चित धर मान कहते हैं, गुरू जब तुमको कोई बात बोले कोई उपदेश देवे, कोई सला देवे, कोई एडवाइस देवे चित धर, कहते हैं, अपने हिर्दे में खुपा देओ ये कोई मामूली बंदा नहीं है सतबर, इंसान देखने में जरूर है, लेकिन अंदर में वो कुछ आओर है हमारे अकल से ये जूर आए बात पहले तो गुरू करने से पहले जितने सवाल पूछना चाहिए किताब परना चाहिए, तैक्तिकात करनी चाहिए, जुस्तजू करनी चाहिए, इंक्वारी करनी चाहिए, परे एक दफ़ा उन्होंने नाम की बक्षिश हासिल की उसके बाद में गुरू के बारे में सवाल पूछना नहीं चाहिए फिर सवाल पूछना ठीक नहीं है, फक्त उसके बताए हुए मारग पर चलना तो पहते हैं, जो कुछ वो तुमको सला देते हैं, वो सला कित घर अपने हिर्दे में रखो वो मनो, क्योंके वो कहता है तुमारे भले के लिए अज़े गुरु जो कहें सो, भित कर जाना गुरु जो कहें सो, चित धर माना शुकर की करना सामज विचार दुख सुख देंगे हिकमत धार कहते हैं, शुकर का सुभाव रखो सुभाव रखो शुकर करने का अगर दो रोटी देते हैं हमारी बूख तिन रोटी की है तो भी शुकर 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 करना जाता शुकर है कई हैं जो एक रोटी से गुजारा करते हैं कई हैं जिनको रोटी ही नहीं मिलती है कई हैं जिनको एक दफ़ा खाने को मिलता है कई हैं जिनको दो दफ़ा मिलता है कई दे हैं जिनको तीन दफ़ा मिलता है हमारा सुभाव में शुक्र होना चाहिए कि वहागरू शुक्र है शुक्र है शुक्र है इस तरह से करने से हमारे अंदर एक तो सत्गुरू का ध्यान आएगा दूसरा सत्गुरू के साथ हमारा आएस्ता आएस्ता नज़्दी की होएगी communion होएगी क्योंकि वो हमारा शुकर भी सुनने वाला अंदर है देखता है कि ये विचारा शिकायद को करता नहीं एक दिये देता हूं तो भी शुकर करता है दो देता हूं तो भी शुकर करता है नहीं देता हूं तो भी शुकर करता है ये मेरा बंदा है ऐसा करने वाला कोई कोई तो कहते हैं शुकर की करना समझ वीचार दुख सुख देंगे हिकमत धार कहते हैं अगर आपको कोई दुख देता है उसमें ली हिकमत है हिकमत पार्सी लख जै जिसकी माना स्यानप जिसकी माना विजदम तो कहते हैं हम स्याने नहीं हैं हम को चाहते हैं कि हमारी मर्जी से सब कुछ हो वे स्याना कहता है तेरी मर्जी से जो कुछ हो वे क्योंकि तुम को पता है कि ये चीज़ हमको सुख मिलेगा या दुख मिलेगा हम कई चीज़ें इस दुनिया में मांगते हैं मगर कोई चीजें हमारे दुख का कारण बन जाती है इस वास्ते अगर हमारे हिर्दै से प्राधना जावे तो ये प्राधना जानी चाहिए कि ये वाहरू मैं तो एक बुद्धू हूँ, अनारी हूँ, नादान हूँ मुझे पता नहीं मेरे लिए क्या चीज अच्छी है और क्या चीज बुड़ी है आपको जो मेरे लिए ठीक समझ में आवे, वो मझे दे दे वो नहीं गल्टी कर सकता है हम गल्टी कर सकते हैं आपने कोई कहेगा के करतार भूल करता है सिरी गुरु गुर्ण सायव की बाणी कहती है अभूल एक करतार कहते हैं सब भूल करते हैं संसार में सब गल्टी करते हैं, सब मिश्टे करते हैं अभूल एक करतार कहते हैं प्रभू नहीं गल्टी करता है दुनिया चाहे उसको गल्टी समझे तो इस वास के कहते हैं सुख दुख देंगे हिकमत धार चाहे गरीबी दे ले चाहे बीमारी दे ले सुख भी दे ले तो भी शुकर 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 हमको सुख भी कभी मिलता है तो भी दुखी कहते हैं वो कैसे हम बोलते हैं पास एक लाख रुपया उसके पास पांच लाख रुपया तो वो आदमी दुख ढींदता है अपने पास लाख है उदर पांच लाख है इसका अर्मान करता है अफसोस करता है फिक्र करता है और दुख तलाश करता है जहां दुख है नहीं इसको कहना चाहिए हे दाता बिखारी फुटता से परपड़े है जिनके जेब में पांच पैसा है मुझे आपने इंक लाग रुपया दिया है तो सुखी रह रहा है सुख का राजी ये है के अपने से नीचे देखना तो इस वास्ते कहते हैं अगर वो सुख दुख देते हैं स्याने से स्याना है उसमें तेरा कोई न कोई भला है तू शुकर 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 कर अगे शुकर की करना समझ विचार सुख दुख देंगे हिकमत धार पार और मार करें सोए प्यार भोग सब हिंदिरी रोग निहार कहते हैं कभी कभी सन को नाराज हो जाते हैं तन्बीर करते हैं, हैमाईश करते हैं, खहा होते हैं पंजावी में कहते हैं, जर्क ना माराजी ने जर्क लगा दी, जर्क डाल दी कहते हैं, ये तुमारे को एक प्रेम पैदा करने के लिए तुमारे उपर नाराज़ी जायर की है एक माता की, बरे जमा माराजी का दमाना था तो माराजी के पाउं को हाथ कोई नहीं लगा सकता था अब बीबी किस कोई भी संत आपको हाथ लगाने नहीं देगा कोई खास खास रहमत हो जाएगी बसिश हो जाएगी वो बात अलग है मामूली तरह से नहीं तो एक दीबी थी उसने माराजी को जाके जबरदस्ती पाउं में हाथ लगाया माराजी के पास एक सोटी थी सोटी पंजाबी में माना जो केन है, इस्टिक है सिंदी में लपुन बोलते है माराजी में उस औरत के पीछ में अपना सोटी लगा दी सोटी दो भाग हो गई तूट गई तो बाकी आउरतें उसके पास चली गई उसको कहने लगी बीबी तुमारे को तो बहुत तकलीफ हुई होगी बीबी कहती है आप लोगों को क्या मालूम मुझे जो मिला है मैं कहती हूँ के रोज माराजी मेरे उपर सोटी को दो इसा कर दे लिए उसके बाद एक दो घंटे के बाद माराजी ने उस बीबी को उपर मंगाया अपने पास और उसको बोले कापो तुमको तो बड़ी तकलीफ होगी तुमको तो मालूम है कि मैं अपने पांग को हास लगाने नहीं देता हूँ फिर तुमने ऐसी गल्टी क्यों की अभी ऐसी गल्टी नहीं करना तो फिर बीबी बोले महराज बक्षिश करो कहते हैं बहुत बक्षिश हो गई तो संतों का जरकना संतों का सकत होना नाराज होना फाइदा ही फाइदा है उसके जरीए भी वो उस इनसान के अंदर परमातमा वागरू के लिए प्रेम पैदा करते हैं ये उनको अपना तरीका है जैसे आग कीदर लग जाए उसके उपर अगर आप गरम पानी डालो तो आग बुजेगी या नहीं बुजेगी छंदा पानी डालो तो भी आग बुजेगी गरम पानी डालो तो भी आग बुजेगी पानी का स्वभाव है आग को बुजाना ऐसे अगर संत जन कभी नाराज भी होएं अपने को नाराज नहीं होना चाहिए इसमें हमारा फाइदा है और हमारे को वो दया महर करके अपना प्रेम की बख्षिश कर रहे हैं कहते हैं तार और मार करें सोई प्यार भोग सब इंदरी रोग नहार अब ये चीज़ है जिसमें हम सब लोग मुपतला हैं मुपतला मना बीमारी में जब आदमी मुपतला होता है सफरिंगा तो कहते हैं सोच करना समझ करना इंदरीयों के भोगों से बचना इंदरीयों के भोग क्या है इसका जिकर करना जरूरी नहीं है हम सब भोगते हैं किसी को आंख के इंदरीयों की कमजोरी है किसी को मुँ के इंदरीयों की किसी को नीचे के इंदरीयों की किसी को कोई किसी को कोई किसी को दो किसी को चा इंद्रियों के भोग भोगने में ही हम अपनी जिंदगी खतम कर देते हैं दरसल में हम भोगे जाते हैं भोग वैसे के वैसे समसार में जैसे है स्वामी जी महराज अपने सारवचन में कहते हैं जो सिख इंद्रियों के भोगों से बचने की कोशिश नहीं करता है संत उसकी इंदाद नहीं करते हैं अगर कोई आदमी अपने को इस इंद्रियों के भोग में ही लवलीन रखता है लंपिट रखता है, मशबूल रखता है भोगों में मस्क रहता है कैते हैं संथ उसकी मदद नहीं करते इस वास्ते हम को ये पोशिश करनी चाहिए कि मुनासफ तरह से इस संसार में हम जो मामूली सुख मालक ने बखशे हैं उनका पाइदा ले रें मामूली से जब हम उपर चले जाते हैं तब वो भोग हमारे रोग बन जाते हैं हमारी बीमारियां बन जाती है भोगी आदमी भजन पे पहले तो बैठने की कोशशी नहीं करेगा बैठेगा तो पांच मिनिट में खड़ा हो जाएगा और जबरदस्ती करेगा तो उसके पाउं तक भी सुरत नहीं आएगी क्योंके के वो भोगी है उसकी दिल ज्यादा मलीन है इस वास्ते इन चीजों में हमको अपनी ड्यूटी और फर्जत अदाई के नमूने से ही गुजारा करना चाहिए ज़्यादा जितने भोग इतने रोग और जो इंडरियों से लरता है मन से लरता है गुरू खुश होता है कि मेरा सेवक अपने से लर रहा है दुनिया से लरने वाले बहुत लराई करने वाले बहुत बर अंदर जो ये नीच मन कुबदी बैठा है इस से लराई करने वाला ही सूर्मा है इस वास्ते हमको कहते हैं प्यारा ये यतन करो इंडरियों के भोगों से आप इंडिपरंट हो जाओ आश्ता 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 हट जाओ तार और मार करें सोई प्यार भोग सब इंडरी रोग निहार कहुंचा दम दम शुकर गुजार बिना युन यार ना करने हार कहते हैं शुकर करो हे दाता मेरे जैसा नीच नालायक गुनहगार पतत जूठा पापी और बेहसाब गुनहगार उसको आपने रहमत करके बश्ष करके नाम दिया है कहते हैं दम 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 शुकर गुजार ये भी बात जो अंदर जाएंगे भजन करेंगे वो शुकर शुकर करेंगे गुरू की रहमत का और गुरू की बड़ाई गाएंगे हम नहीं हम कहते हैं पाँच नाम दे दिये हैं तरीका समझा दिया है मगर है बहुत कठन हमारे से तो नहीं होता है कोई कोई होगा जो करता होगा लेकन बाबा हमारे से तो नहीं होता है 19.55 में जब हज़ूर माहराजी बंबे में आए तो यूनियन पार्क में एक बंगलो मिला था वहां माहराजी छड़े हुए थे तो सुबा को कुर्शी पे बाहर बैठते थे 25-30 आदमी आके दर्शन करके जाते थे तो एक दर्शन करके जब अपने बंगलो में अंदर जा रहे थे तो कई लोग आखर तक बंगले तक आए और रादास्वानी रादास्वानी बोलने लगे माहराजी ने उनको कहा जाओ और बजन करो तो एक उनने था जिसने कहा हजूर बजन तो हमारा बात भी नहीं कर सकता है माराजी ने भी मुस्कराया और हम सब ने भी हचा लेकिन उस ने जो कहा वो बात सही नहीं है जब संतों ने नाम की बख्षिश की है जब कोई भी जीव संतों के पास ख़ा होता है एक नजर से वो उनको जान देते हैं मनख पैच्छाम देते हैं कि ये कौन है कहां से आया है जब देखते हैं कि इसका मौजूद जिन्ददी का बोज इतना है कि ये इस जीवन में नाम की कमाई करके एक माल को पहुंच सकता है तब वो नाम की बशिश करते हैं और कुछ न कुछ करम उनके उठाते हैं किसी के थोरे किसी के ज़्यादा इसको गलत नहीं समझना कि सब के सब करम उठा लेते हैं अगर सब के सब करम उठा लेवें तो आदमी मर जाएगा आदमी तो जिन्दा ही अपने करमों के लेन देन के कारण है किसी के साथ लेन है किसी के साथ देन है तब ही जंदा है मरता तब है जब लेन देन उस जीवन की खतम होती है तो थोड़े बहुत उनके करम हरेक के उठाते हैं इस वास्ते कहते हैं दम दम शुकर गुजार रहो बिना उन और न करने हार कहते हैं तेरी जिन्दगी में उसके सवाय और कोई करने हार है नहीं। सुकी होना नहीं सुख सा जार। चाती पीटेगा, सर पीटेगा, तो वो दुख तुमारा डबल हो जाएगा और ज्यादा हो जाएगा। इस वास्ते दुखों में अपना होश बरकरार रखो और हिम्मत से और मरदानगी से उसका सामना करो। और कोई चारा नहीं है अगर एक कुटा हमारे पीछे भागता है, काटने की कोशिश करता है। जो समझदार है वो पड़िवर्टन करे कुटे का सामना करता है, उसकी टांगे पकर लेता है, काटने से अपने आपको बता लेता है। अगर भागेगा, कुटा टांग में पकरेगा, काटेगा, तो दुखों का सामना बहादुरी से करना चाहिए, और अपना होश खराब नहीं करना चाहिए, होश से उनका सामना करना चाहिए, प्रार्थना करनी चाहिए, गुद्धी चला के उसका मुकाबला करना चाहिए, क् कोई ऐसा आदमी नहीं है, जिसको कभी दुख नहीं मिले। जरूर दुख होते हैं। फिर पहते हैं, तो सुखों के भोगने में मस्त ना हो जाओ, जैसे दारूपी के आदमी मस्त होता है, अपनी होश गमा देता है। कई आदमी हैं कितने मस्त हैं नाम भी लिया हुआ है पैसा अगर उसको मिल गया है उनको फुरसत ही नहीं है ससंग में आने की पुस्तक्र परने की फुरसत नहीं है सारवचन गरन साथ परने की फुरसत नहीं है क्योंके माया ने उनको पूरी तरह से घेर लिया है तो अगर तुमको सुख की भी बक्षिश होती है तो तु दारू पीने वाले के तरह से बेहोश न रहना मस्त न हो जाना उदर सुख में कहते होशार रहना सामना करना सिक्ष में कहते हैं अपना आप गवाद नहीं देना सिक्ष को तो कहना चाहिए दाता ये सब आपने मुझे दिये हैं मैं तो किसी जीज़ के काबल नहीं हूँ मैंने तो कोई भला करम नहीं किया है कुछ लोग कहते हैं मेरी तकदीर ऐसी है उसको पेना चाहिए दाता मेरी न तकदीर है न गुण है न मेरी लाइकी है न मेरी वर्दी मेंस है ये तो प्यूर आपकी रह्मत है आपकी दया है आपकी सबक्षिश है अगे जुभी जित से ना हो दुख लार सुखी होना नहीं सुख जार विशारो मत उन्हें हर बार दुख और सुख रहो उमधार पैटें सब भूल जाना सब विशार देना साहिब को नहीं विशारना वहगरों को नहीं विशारना अकाल पुर्ख को नहीं विशारना याद करना जो तेरे पास अब सुख है उसकी बक्षिश है कहतें भूले उसको तूं भूले मर गए दुनिया में चाहिब तू जिन्दा है मगर सच मुछ मड़ा हुआ है क्योंके बच्चा अगर अपने मां को भूल जाए उस जैसा कर्त घंब बेशुकर बच्चा नहीं है अपने पैदा करने वाले को इनसान भूल के सुखी नहीं रह सकता सुखदारासियों भेत बढ़ाया सब कुछ अपना एक राम पराया कहते हैं सब कुछ तू बोलता है मेरा है मेरा है एक राम को ही तुमने पराया बना दिया एक वहगरू को तुमने पराया बना दिया एक साहिब को तुमने पराया बना दिया कोई ऐसे प्रभू को भूल के सुखी रह सकता है कब भी नहीं पैसा और चीज़ है सुख और चीज़ है पैसे सुख नहीं खरीदा जा सकता अगर सुख खरीदा जा सकता था तो सब पैसे वालों के पास होता इस वास्ते कहते हैं बिसारो मत उन्हें हर बार कहते हैं उसको भूलना नहीं त्यारे दुख और सुख रहो उनधार सुख में दुख में वो ही तेरी सायता करेंगे और कोई नहीं करेगा दुनिया का आदमी कोई नहीं करेगा क्योंकि उनके पास कुछ है नहीं एक पहले ही रोगी है एक रोगी दूसरे रोगी को शबा देगा हर एक रोगी है रोगी रोगी को नहीं बचा सकता है एक संत सत्गरू प्रभू के प्यारे भक्त है जो के रोगी नहीं है हम रोगी है एक दन खतम हो जाएंगे चर्भू के प्यारे भक्त हैं कभी नहीं भूलना उसको याद रखना अगर हिर्दे में वो साहब है दुनिया की कोई चीज उसको कुछ नहीं कर सकता लेकिन साहब संतों के हिर्दे में ही होता है हमारे हिर्दे में फक्त माया है आगे गुरु आशाबद ये दाव मिलत नहीं कोई याद इन धार चीज पैते हैं तुमारा एक राम एक गुरु एक शब्द एक गुरु ये दो तुमारे हैं और कुछ नहीं तुमारा है मरने से तहले भी तुमारे हैं मरने के वक्त भी तुमारे रहेंगे मरने के बाद भी तुमारे रहेंगे पहते हैं किसी और के तरफ मूल नहीं करना सिक्ष के इंदे में तो यह होना दाता अगर लेंगा तो आपके हाथ से लेंगा दूसरे से नहीं मंगूं मझे दूसरे से लेना नहीं है आप ना दे Mayor तेरी मरदी है लात मार के मझे निकाल देख तेरी मरदी है मगर लेंगा आपसे सरदार बहुदर जी महाराज को एक दफ़ा बरे महाराजी ने एक संदेश दिया लैलपुर के एक लसूरी शाह मुसल्मान फकीर के लिए उस मुसल्मान फकीर ने बरे महाराजी को कुछ अरगास की थी कि मेरा कोई उपर मेरा कुछ सिफारिश करो या कुछ ऐसी बात होगी तो बरे महाराजी ने उस थोड़ा सा संदेश दे दिया लसूरी शाह को लसूरी शाह बहुत खुश हुए मस्ती में आ गए और सरदार बहुदर को च्छाभी के लगा दिया और उसको कहते हैं प्रोफेसर साहब कहो रंग दिया मैं तुमको रंग दे हूँ ना रंगी सरदार बहुदर जी मारा क्या कहते हैं ना रंगी फिर अपने आपको उससे छुडा लिया पीछे कर लिया कहते हैं प्रोफेसर साहब रंग दिया रंग दिया सरदार बाहदर जी ने बोला ना रंगी ना रंगी पिर तीसरे वाले कहा रंग दियां रंग दियां रंग दियां कहते हैं ना रंगी ना रंगी ना रंगी मेरा सत्व जब मुनासिप समझेगा तब मुझे रंग देगा पतवरता इस्तरी अपने पति के बगएर सारे संसार को मर्द नहीं समझती है कहती है इस जहान में मेरा पति ही मर्द है ऐसे इस सिख expect को दुनिया में होना है किसी की बेज़दिय नहीं करनी है निडादर नहीं करना है बुरा भला नहीं करना है स्वामी जी मारा कहते हैं सब को करूं प्रणाम जोड़ कर कहते हैं सब जितने हैं मैं हाद जोड़ के प्रणाम करता हूँ कोई नहीं सत गुरू समसर लेकिन मेरे सत गुरू के मकाबले में कोई नहीं ये ध्यल विश्वास पहते हैं तेरे जर्दे में होना चाहिए क्योंकि एक दिन वो ही तुम को पार लगाएगा वो आएगा दूसरा कोई नहीं आएगा अगर पूरे सतबर से किसी ने नाम लेके रखा है फिर भटकता है इदर उदर इदर उदर भटकता है मिलेगा तो कुछ भी नहीं लेकिन मरने के वक्त तो कोई आएगा नहीं वो ही आएगा पूरा सतबर क्याहिए इसने उसको छोड़ दिया है लेकन गुरू पूरा नहीं छोड़ता बहां जिनादी पकड़िये सिर दीजिये बहां न छोड़िये जिनको बहां उन्होंने संतों को दे दिया उनको संत नहीं छोड़ते तो इस वास्ते कहते हैं कि त्यारा गुरू और शब्द ये दो हूं मीत नहीं कोई और इन घर चीत क्याकिन अपने चित में और किसी को न रखा दे दिया खत्म कोई आदे उसको बो यार मेरी तो एक दिल थी एक उसको दे दी मैंने अपने सब्द गुरू को दे दी बाकी मेरे पास कुछ भी नहीं जब ये एसास और विश्वास और शिर्दा इसके हिद्दे में होगी भगवान भी इसके उपर आशिक होता है क्योंके हमारी सब मुसीबतیں ज़्यादा अपने प्यार को प्रेम को ख्याल को हमने पांट के टुकड़ा टुकड़ा कर दिया है इस वास्ते मर मर के इस दुनिया में आते हैं लेकिन उस साहब वास गुरू अकाल पुर्क को अगर हमने दिल दे दी वहाँ चले जाएंगे और कोई जबा नहीं जाएंगे अगर गुरू और शबद ये दौव मीत नहीं कोई आया इन धार कीत यही सत्पुर्श यही करतार लगावे तो है इक दिन पार बिना उन कोई नहीं संसार देओ मन सूरत उन पारवार करे महदित तेरी सार तेरे तन मन के है रखवार शुकर कर राख जिरद धार मिटावे दुख साप ही धार करें क्या मन तेरा ना कार नहीं तू छोड़ता पिखधार कहते हैं वो क्या करें जब तुम अपने मन के काबू है मन तुमारे उपर राज करता है तुम मन के हुखं के अनुसार सब कुछ करता है कहते हैं गुरू क्या करेगा नहीं तू छोड़ता विशधार कहते हैं इंद्रियों के भोग, धन, इस्तरी, माल, सामान जितने भी दुनिया के ये भोग है, खुशियां है, सुख है, लज़ते है मन तुमारा जबरदस्त है, तुमको उसकी तरफ खेंचता है वाह गुरू के तरफ तुमको नेल लई जाता है गुरू क्या करे? गुरू हमको तो हार्निंग भी देता है कैटा भी है बेटा तू ये काम करता है ठीक नहीं है तू ये काम करता है ठीक नहीं है तू ये काम करता है इसका फल बुड़ा होगा लेकन मन इतना पावर्फुल है और इनके अंदर कमजोरी बड़ी है इस वाक्ते वो मन के हुकम में आके फिर ये सब भोग वगरा भोग करता है पिर आगे देखिए क्या कहते है भोग में गिरे बारं बार ना माल के ना उन्हें की साहार इसी चे मिले तुझ को ढंड़ नहीं तू मनता मतिमंद क्याते हैं क्योंके तुम उनका हुकम नहीं मानता है उपदेश नहीं सुनता है इस वास्ते तू तकीफों में, कश्टों में, आपदाओं में, मुसीबतों में लिंपिट हैं प्राब्लमस ही प्राब्लमस हैं कहते हैं किया हुआ तुमारा है, फल भी तू भोगता है गुरू क्या करें? गुरू तुम को कहता है कि संभाल संभाल के काम करो सोच सोच के काम करो उनकी बात नहीं मानता है इस वास्टे तुमको इन दुखों में ही पसना पड़ता है अब कहते हैं तुम्हारे इतने दुख हैं कस्ट हैं दुसी बते हैं जिनका कोई अंत नहीं है कहते हैं अब क्या होगा स्वामे जी महाराज कहते हैं कि क्या करना अगे तो वो अब पड़े जैसी आए करो फर्याद गुरू से जाए कहते हैं अभी सहो तुम्हारा किया है सहो और गुरू के पास फर्याद लेके जाओ है डाता तुबा ये मेरा लवज आप याद रखना तुबा तुबा का मतलब है ठर नहीं करूँगा अब बख्ष लेगा अगर तुबा इसकी सची है ये रोएगा ये पच्छतावा करेगा ये दुखी होगा उसके आगे उसके चर्णों में बार बार पुकारेगा चिलाएगा ये दाता बख्षे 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 मैंने तुबा की फिर नहीं करूँगा और गुरु महरबान है दयालू है बहुत कौमल चित है किसी का दुख नहीं सह सकते जैसे पर्मात्मा को हम कहते हैं दया का सागर है सत गुरु भी दया का सागर है दो मूर्तियां हैं जोती एक है वो दया का सागर जिब इस सिख की दर्द, पुकार और फर्याद सुनता है इनकी दिल, इसका दया का जो समंगर है उसकी लेरें पुचल परती है और दया उसके उपर हो जाती है बख्षिश हो जाती है, आराम हो जाता है लिलीफ आ जाती है अगर उस तोबह के बाद इसने वड़ी या फिर खोटा काम किया फिर वो पता नहीं क्या सजा देंगे मालक हैं जैसे चाएं ऐसे करेंगे मगए एक दफ़ा तोबह से जाय हो गई फिर वो काम अपने को करना नहीं चाहिए कैटें फकर उन्ही को तूँ धाय करेंगे वो ही तेरी सहाय कैतें जब कोई और ताकत है जितनी ताकतें कोई तेरी साहे नहीं कर सकते है क्योंकि गुरू का तुमारे तरफ वार है लोड़ा है, हेज है तु उनके अंदर है तेरे लिए जो करेगा वो गुरू करेगा गुरू तुमको दूसरे के हवाले नहीं करेगा जैसे मुनासुप समझेगा ऐसे तुमको ठी करेगा अगे सहो अब पर ऐसी आए करो फर्याद गुरते जाए पकर फिर उन्हीं को तु धाए करेंगे वोही तरी सहाए बिना उन्हे और नहीं दर्बार रहो यून चान में होशे आर कहते हैं और कोई दर्बार नहीं है ये जो कचहरी या कोर्ट होती है ये दुन्या की है मगर रुहानी मंदलों में एकी कचहरी है वो संतों की कचहरी है वो वहगरु अकाल फुर्खु की कचहरी है कहते हैं तु उस कचहरी में जा प्रभु वहदु अकाल फुर्खु की सप्ट गुरु की कचैरी में जाके फड़ात कर वो सुनेंगे वो सुनता है तूचाय उसको नहीं देखता है तूचाय उसकी दया नहीं समझता है लेकिन वो सुनता है मगर तुबा करना सची तुबा करना इसके बाद फिर नहीं करना अगे गुने तुम की ए दिन और रात गुरू की कुछ ना मानी बात इसी से भोगते दुख घात बचाएंगे रही फिर तात जब तुम उन्हें गुनाह किये तभी सोचा हम सब बैखे हुए हैं कोई गुनाहों के खाली नहीं और आइना भी पता नहीं हम क्या क्या करते हैं कहते हैं उस वक्त सोचो जबी तु गुनाह कर रहा है कि इसका भोग भोगना पड़ेगा परमातमा कोई आकाश में नहीं बैशा हुआ है हमारे अंदर बैशा है साहिब साहिब क्या करें साहिब तेरे पास तमारे पास विडियो है तमारे पास टेप रिकारडर है तमारे पास कैमेरा है तमारे पास सब कुछ उसमें चप जाता है लख जाता है कहते हैं तुम समझते हो के इंसाफ ही नहीं है यहां तो कोर्ट में तु बड़ा वकील करेगा चुट जाएगा रिश्वत खिला के चुट जाएगा मकर उस साहिब की दर बार में रिश्वत नहीं चलेगी वहां वकील वकील कोई नहीं है फिर भी एक वकील है जो तेरी साहिता करेंगे बचावेंगे वही तातर वो संक सत्गरू है रब भी है वकील भी है जज़ भी है और वकील भी है तो कहते हैं वो काम में आएगा उसके दर्वावे पे जाना उसकी कचड़ी में जाना उसके दर्बार में जाना और किसी दरबार में जाने की जरूरत नहीं है ना कोई सुनेगा क्योंकि उनको ताकतरी नहीं है है एक काम का फल भोगना है माराज स्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि कितने चौकरी जुग के बाद भी करम का फल भोगना पड़ता है चौकरी जग बोलते हैं 998 चौकरी माना कल जूग, सथ जूग, जौग अत्रेता एक चौकरी ऐसे 998 कहते हैं फिर भी करम नहीं खतम होता है करम का भोग भोगना पड़ेगा इस वाएक के ज़ते हैं करम कौन लाश कर सकता है करम की माफी काँ दे सकता है कहते हैं संत ही दे सकते हैं दूसरों को ताकत नहीं है अगे इसी से भोगते तुम दुख गात बचा वेंगा रही फिर ताहत रहो रारा स्वामी के तुम साथ लगे फिर शबद अगमा तुम हाथ अब कहते हैं चालू रखो छोड़ो नहीं रादा स्वामी के साथ रहो रादा स्वामी कोई मत नहीं है कोई पंत नहीं है कोई मज़ब नहीं है कोई धरम नहीं है इसमें हिंदू भी है मसल्मान भी है सिक्क भी है पार्सी भाई साहबान भी है यहूदी भी है गरीब भी है शावकार भी है चुहरेड भी है चोहड़े भी है पंड़त भी है अगर ये मजहब होता तो इसमें सब नहीं आते ये परमातमा के प्रेम का मजहब है इस दी रिलीजन ओफ डिवाइन लाव उप परमातमा का ये धरम है प्रेम और प्यार ये संतमत है कहते हैं उसमें लगे रहो सिमरन भजन चालू रखो बढाते जाओ उसकी याद ना भूलना बुरे कर्मों से दूर रहना शब्द की कमाई करते रहना आहस्ता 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 ऐसा दन आएगा जो तुम को वो अगम शब्द सत्पुर्श करतार अलक अगम रादा स्वामी या अनामी तुम को प्राफ्त होगा जब नाम मिला है ये पद आने वाला है अपने को आहस्ता आहस्ता अपनी जूटी करनी चाहिए जो है सिंडरन भजन प्रेंज के कहते रहना करते रहना और बुरे कर्मों से दूर रहना ये खतरनाक चीज़ है ये हमारे दुखों का कारण है जब साहिब याद आता है बुरे कर्म होते नहीं जिसके उपर साहिब की चाया है सतबुर की चाया है बजन सिमरन करता है बुरे कर्मों से ये आदमी डरता है जब डरने लगा बुडे करम नहीं होते तो डरना और तिसी से नहीं एक साहब से उस प्रभू से वागुरू से अकाल प्रूक से डरना संबल संबल के दुन्या में चलना संबरन बजन चलो उड़ा कर दो रबूरा स्वामी के तुम साथ लगे फिर शबाद अगम तुम हाथ रदा स्वामी बानी स्री कभीर साहब जी की सुमिरन का यंग सुमिरन से सुख होते है सुमिरन से दुख जाए कह कभीर सुमिरन किये साही माए समाए इंसान अपने साथ एक ही पुझी लाता है धन उसकी पुझी नहीं है रिष्टेदारी उसकी पुझी नहीं है शरीर भी उसकी पुझी नहीं है उसकी पुझी सुमिरन से की पुझी है कितना सुमिरन से ये इस जीवन में जिन्दगी में लेगा ये इसकी पुझी है ये लिखवा के लेके आया है सांस वो सांस छवीस हजार एक घंटे में एक दिन में इसको जा रहे है वो सांस जो गया वो वापस नहीं आईगा गया सो गया मुकरर है जब सांस खतम हो जाएंगे ये खतम हो जाएगा ये सांस हमारे जा रहे है जिसको कोई रोक नहीं सकता जब ताइम आएगा सब कुछ खतम हो जाएगा सारा नाटे की जिंदगी का खतम हो जाएगा और ये हमारा जा रहा है रोज रोज दिन दिन मिन्ट मिन्ट मैंने मैंने बरस बरस जाड़ा है आप कहेंगे फिर क्या करना चाहिए त्यारी त्यारी का मतलब क्या है कि वो जो मृत्यू आएगा वो जो डेथ आएगा वो जो जिन्दगी को फुल स्टाफ आएगा उस मृत्यू का पहले ही अनभाव करना तजर्बा करना, एक्स्पीजिंस करना वो किस तरह से होता है? वो होता है बाणी श्री गुरू ग्रम साहब की कहती है मुईया जित घर जाविया तित जीवतिया मनमाद कहते हैं जिस घर में तुम को मरने के बाद जाना है वहां तुम जीत जी जाओ ये त्यारी करनी है वो त्यारी है सिमरन सिमरन से इनसान जीते जी मर सकता है सिमरन से इनसान अपने जिन्दगी को लाब दायक फल दायक बेनीफिशल कर सकता है सिमरन एक महाभारी शक्ती है और ताकत है उसका फाइदा मैं अर्ज करूंगा बड़े महराजी फर्माया करते थे जिसका सिमरन के साथ प्यार नहीं जड़ा ख्याल से सुनना चाहिए जिसका सिमरन के साथ प्यार नहीं उसको सत्गुर के प्रेम का अभी पता ही नहीं लगा और परमातमा को मिलने के लिए जबानी जमा खर्च से नहीं होता यानि बातें करने से फर्मातमा नहीं मिलता ये तो महनत का काम है मशक्त का काम है अब हम देखेंगे कि जो कुछ हदूर महराजी ने फर्माया है उसका और गैराई में थोड़ा हम वीचार करेंगे कहते हैं सिमरन से जिसका प्यार नहीं उसको फर्मातमा के प्यार का पता ही नहीं सिमरन लवज संस्कृत लवज है जिसकी माना है याद रिमिम्बरंस हमारी हालत ये है कि बड़ी मेजार्टी सबसंगियों की सिमरन या नहीं करते या थोड़ा करते कुछ थोड़े थोड़े हैं जो अच्छी तरह से करते अपना टाइम देते हैं और उनको बहुत कुछ अनभाव भी हो गया है मगर आम सबसंगी सिमरन को प्यार नहीं करता तो परमातमा को भी प्यार नहीं करता तो फिर किसको प्यार करता ये दुनिया को दुनिया के सामानों को प्यार करता यारों दोस्तों को करता ये रिष्टेदारों को करता ये अपना धन्न अपनी अपार्टमेंट अपना बंगलो अपना कार अपना पदारत अपनी जोयलरी अपना वार्डरोब इसको प्यार करता है अपने back balance को प्यार करता है हडी को, पर्मातमा को, गोविंद को ये प्यार नहीं करता है इसके कारण हम पिशेमान भी है हम दुखशी भी है चिंता भी रखते है इसके कारण क्यूंकि हमने सिमरन कमाया नहीं हमने सिमरन से प्यार किया नहीं कुछ लोग तो ये कहते हैं कि हमारा क्या दोश है? हमसे होता नहीं है अगर मारा जी को चछ्छियां जाती है तो उसमें ये ही लिखा जाता है कि मन नहीं लगता मतलब उन्होंने दोश अपने उपर नहीं डाला अपने अपना बचाओ या जो मन का हमेश काम है मन दूसरे को दोश देता है अपने को दोश नहीं देता है तो वो सिम्रन क्या चीज़ है किसी नाम को किसी कामल महात्मा कोई फकीर कोई दर्वेश कोई प्रभू का प्यारा कोई गुर्मुक उसने जो नाम दिया हुआ है उसने जो मंतर बक्षिश किया हुआ है उसका बार बार हरी घरी जप करना सिम्रन करना उसको याद करना हरदे में रखना भूलना नहीं हरदे से निकालना नहीं जैसे इस दुनिया को हम दुनिया अपने मन से नहीं निकालते हैं सुपने में भी दुनिया हमारे अंदर है इस तरह से ये जगा उसको नहीं भूलने की सिम्रन को देनी चाहिए मैं जब ये अर्द कर रहा हूँ उसमें आप सब के अंदर मैं भी आ गया मैं भी इसी लाइन में हूँ मगर सतगर के फरमाईश के अनुसार उनके हुकम के अनुसार उन्होंने जो हमको समझाया है वो मैं आपको भी समझाता हूँ मैं अपने को भी समझाता हूँ वो सिमरन से दरसल कोई खाली नहीं है एक घर की माता हाउस वाइफ घर के सब बातों का सिमरन करती है सबजी क्या बनाई जाएगी तरकारी क्या बनाई जाएगी बच्चों के कपड़े खरीद करने है ये करना है वो करना है ये घर का मसाला और सामान और पंसारी और तेल और अटा वगएर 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 वो घर की माता उसका सिमरन करती है कालेज का प्रोफेसर अपने बातों का सिमरन करता है कि आज मुझे कल लेक्चर देना है ये कहना है वो कहना है ये सब्जेक्ट लेना है ये रिफरेंस बुक देखता है ये करता है ये करता है वो भी समरन करता है अपने काम का इस तरह से जमीनदा, इस तरह से स्कूल टीचर, इस तरह से दुकानदार, वो भी सोचता है मेरा ये माल, ये मेरा स्टाक, अभी पुराना हो गया है, जमाना बदल गया है, फैशन बदल गया है, ये माल बांबे से मंगा हो, ये कलकते से मंगा हो, ये हंकांग से मंगा हो, ये सारा दन अपने काम धंदा और वस्तूओं की सिमरन करता है मैं हम सब सिमरन करते हैं हर वक्त करते हैं अब ये सब चीजें और सामान और दुनिया ये क्योंके जिस्मानी है फिजीकल है नाशवंत है अस्थूल है इसका सिमरन करते करते हमारी अटेंशन हमारी तबज़ हमारा फ्याल हमारा मन हमारा थिंकिंग पावर ये बाहर जाता है और क्योंके ये सब सामान नाशवंत है डिस्ट्रक्टिवल है इंपर्मेनन्ट है फना है हम फिर फिर फना दुनिया में जनम लेते है और परमातमा से जब हमारी आतमा निकली आज तक हम इस फानी दुनिया में है फना दुनिया में है आरवी दुनिया में है टेमपररी दुनिया में है निकलते नहीं ये सिमरन ही हमारे 44 लाख जूनियों के कैद खाने का कारण है पाद है यह सिम्रम मगर यही सिम्रम अगर हम उसका करें जो लाफानी है जो आद जुगाद है जो आद सच जुगाद सच है भी सच है उसका अगर हम सिम्रम करें तो मर के फिर इस दुनिया में नहीं जाएंगे फिर उसके पास चले जाएंगे वो जो लाहना, आदसच, जुगादसच प्रभू है उसके पास हम चले जाएंगे दुनिया का सिमरन हमको जूनियूम में लाता है और गुरु नानिक साहभ जी माराज बहुत सुन्दर नमूने से हमको बताते हैं कि इस दुनिया का सुमरन क्या करता है जब इन्सान कोई मरता है उसको कंदे पे उठाया जाता है फिर लोग कहते हैं अरे राम संग है, वागुरू संग है, रादा स्वामी संग है, राम राम संग है, सतनाम संग है कैसे संग होगा जिस आदमी के खाने में, पीने में, सोने में, सपनों में दुनिया और दुनिया के सामान रहे उसके संग जाएगा हरी उसके संग जाएगा वागरू उसके संग जाएगा गोविन उसके संग जाएगा नरंकार ना, बिलकुल ना उसके संक तो यही दुन्या के संसार के वीचार संसार के संकलप यह जाएंगे और उस संसारी संकलप के अनुसार जो इसका मिर्टियू के समय होती है अलत یہ वापस दुन्या में जाएगा कहाँ जाएगा वग Korea वगएरा वगएरा उसका कोई कहने का जरूरत नहीं है मगर जिस से ये जिन्दगी में प्रेम रखता है मो रखता है वह जाएगा अगर हरी में बो रखेगा प्यार रखेगा वागरू में गोविंद में रादा सौमी में या जो कोई भगो उनका नाम आप ले लो रब बोलो अल्ह बोलो कुछ भी बोलो अगर वो इसके जिन्दगी में डामिनेट करता है माना इसके जिन्दगी का शौक और चाह उससे है ये मर के उसके पास चला जाएगा इस दुन्या में आने का उसका कोई काम ही नहीं क्योंके नह चल एक आप अब नासी सो नह चल जो तिसे ध्याएंदा वो अबनासी यईनि अवनासी प्रभू है उसका जो सिम्रन करेगा उसका ध्यान करेगा उसके पास चला जाएगा और हमारी जब खालत है वो गुरू नानिक साहिब जी महराज कहते हैं ये दुन्यादार मरने के समय उनके सारी जिन्दगी में उनके सारे एक ख्याल और वीचार और कलपनाएं और संकलप और विकलप इनका अर्क बनता है इसका तक्त बनता है इसकी एसेंश बनती है वो मरने के समय इसके साथ आ जाता है और वहाँ चला जाता है तो उन्होंने बड़े संदर तरीके से कहा है अन्तकाल जो लच्मी सिम रहे लचमी यानि धन जो आदमी के जिन्दगी में पैसा ही उसका दीन और इमान है उसका अपसेशन है हर वक्त धन धन कमाना धन कमाना धन रखना और जाड़ा कमाना धन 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 यानि ऐसा आदमी मरने के समय वो आदमी धन ही उसके पास आएगा लच्छमी यहां संत कहते हैं अंतकाल जो लच्छमी सुम्र है ऐसी चिंता मैं जो मरह सर्प जून वल वल एतर है कहते हैं सर्प की जून लेगा मैं नहीं कहता हूं बानी कहते हैं फिर फर्माते हैं अंतकाल जो इस्तरी सुम्र है अगर औरत से शौक है अगर औरत से चाह है अगर औरत से उसको आनंद और खुशी और खुशी और हुलास होता है मन में तो मरने के समय औरत आएगी अंतकाल जो इस्तरी सम्ड़ है उसका क्याल होगा वैसवा जून वल वल एतर है वैसवा यानि प्रास्टिट्यूट क्योंकि वो कान की चेश था उसकी लश्क उसकी अगनी के कारण उसके सामने औरत आएगी और वहां इसका ख्याल चला जाएगा और वैसवा जून में जाएगा ये निचर का ला है जहां इसकी कान की चेश्टा पूरी हो सके फिर फरमाते हैं अंतकाल जो लरके समर है अवलाद बाल बचे अंतकाल जो लरके समर है सुकर जून वल वल एतर है मैं पूरा नहीं कहता हूँ क्योंके टाइम की तंगी है सुकर यानि सुर सुरी क्यों उसको बहुत बचे होते हैं जनम में शायद कोई पचीश-तीस बचे होते हैं चाहे कुछ मर जाते हैं जल्दी मगर बहुत बचे होते हैं कहते हैं वो सुरी के जूनने जाएगा खेर इस तरह से जो घड़ो बंगलो अपार्टमेंट के शौक में जाएगा वो भूत बनेगा यह रूहानी डारी में सेकेटरी साहब ने एक कहानी बताई है किसी शेर में बड़े माराजी गए और साथ में सेकेटरी साहब भी गए और वहां एक धरम साला थी जो के पूरी मुकामल नहीं हुई थी तो यह साड़ी पार्टी को वो मिला रहने के दिए और वो वहां रचेरे तो सेकेटरी साहब ने को आखर में कोई रूम नहीं मिली सीरी के नीचे एक रूम थी उस रूप में सेकेटरी ने कहा मैं उस रूम में बैठता हूँ जो उसने कदम रखा उस रूम में तो अंदर से आवाद आए ख़मर दा नहीं आना उसने कहा भाई क्यूं क्या बात है तुम भी ठेरे वोई हो मैं भी ठेरता हूँ दोनों का गुजार हो जाएगा और हमको एक दो रात तो रहनी है उसने अंदर से आवाज किया कि मैं आदमी नहीं हूँ बोले फिर कौँ रो कहता है भूत हूँ प्रेत जिसको कहा जाता है कहता है मैं प्रेत हूँ मैं भूत हूँ बोले तूं किसका भूत हूँ कहते है मैं फलाना पंडत हूँ ये धरम साला मेरे को बनाने का हुकम हुआ था मैंने ये धरम साला बनाई भी इसका ब्रामदा जो है वो मैं बना रहा था और अचानक मेरी रेट हो गई, मिर्तिव हो गया और मेरा शौक और ख्याल और लगन इस मेरा विरंडा बनाने में और इसके कारण मुझे प्रेत की जूनी मिली है तो बोला फिर तुम्हारी खुलासगी कैसे होगी तुम स्री कैसे होगी, तुम आदाद कैसे होगी बोले के स्री गुरु गरन साहिब का कोई अच्छा शुद पाठ करेगा तो मेरी मुक्ती होगी बोले हमको कैसे पता लगे के तुमारी मुक्ती होगई कहते हैं एक मटला, मटला यानि घड़ा, यानि मटका ठिकड़गा, वो पानी से बरो और रखो कि अगर मेरी मुक्ती होगी मटला तूट जाएगा ऐसा किया गया एक पाठी ने गरन साहिब पढ़ा मगर मटला तूटा नहीं फिर उससे सवाल किया प्रेत से कि भाई मटला तो तूटा नहीं बोले ये जो परने वाला है ये शुद नहीं परता कोई शुद परने वाला ले आओ शुद परने वाले ले आए उसने परता मटला तूटा और वो मुक्त ओगया हमारा सवाल सकत ये है कि आखरین समय ओही ख्याल में आएगा जो हमारी जिन्ददी में मुख्य अस्थान जो होता है कोई ख्याल में आगा महराज श्री क्रिश्ण जीता में फर्माते हैं कि चोला छोड़ने के وقت जो अपने अश्च का ध्यान करते अखरीन वक्त में चोला छोड़ता है वो अपने आद्रिश को हासल करेगा माना वो क्यूंकि अपने महात्मा का ध्यान करके करके चोला छोड़ेगा उसमें समा जाएगा हकत पॉइंट ये है कि जिस से हम शौक लगाएंगे जिस से हम उप्रेम लगाएंगे जो हमारी जिन्दगी में मुख्य चीज होगी वहां हम चले जाएंगे और वो मुख्य चीज अगर हरी है गोविंद है रब है वांगरु है अला है प्रिबु है परमात्मा है तो ये वहां जाएगा कोई चीज इसको अप्रात नहीं लगा तक दिया ये उसमें उस साहिब इसे लगन लगाई है तो इस वास्ते अपने को ये सोचना चाहिए कि हम अपना शौक और अपना चाह और अपनी लगन उसके सिमरन से लगाएं सिमरन माना उसकी याद इस मुकल एक मुसल्मान फकीर उसने रब को कहा कि ए रबा आप मेरे से कब राजी होंगे मैं तो बहुत कुछ तुम्हारा ख्याल करता हूँ और बंदगी करता हूँ कहते हैं तु बंदगी करने की दावा करता है अगर तु बंदगी करने की दावा करता है तो एक सेकंड के लिए मेरे दिल से तुमारे दिल से मैं नहीं निकलूंगा बानी कहती है समना जियां का एको दाता सो मैं विसरन जाई कहते हैं तू मेरे कहता है कि तू मुझे प्रेम करता है मगर तू मुझे को भूल जाता है ये कभी होता है जिसे प्रेम होता है उसकी याद हमें का होती है अगर वो याद तूट जाती है तो फ्रेम अभी कच्चा है समिरन अभी कच्चा है अभी याद तूटती है नहीं तो संक जन जिनको हर वक्त परमातमा की याद है उसकी याद नहीं तूटती है उनका समिरन हर वक्त चलता है और हमको भी वो कहते हैं कि तू भी अपना सुमरन हरवत पे चालू रखो अब मैंने जो दृष्टान देना था दिया अंदर जाने के लिए मुप्टी की दर है अंदर हरी की दर है अंदर वाग्रू की दर है अंदर रब कहा है अंदर अभी अंदर हम जाएं कैसे क्या उसका सादन है क्या उसका मिथड है क्या उसका टेकनीक है कहां से जाना है आंखों से, नाक से, गले से, मुँं से कहां से जाना है जाना है इस जगा से दोनों आंखों के बीच में ये जगा जिसको तिले कहा है गुरु नानिक साइब जी माराज ने जिसको इंदू शास्तर शुव नेतर कहते हैं जिसको मुसल्मान नुकदा-इस सवीदा कहते हैं वहां से अंदर जाना है मगर कैसे जाना तो है मगर कैसे सिमरं से दुनिया के सिमरं से बाहर बटकते हैं परमातमा के संतों के बख्षे हुए सिम्रन से अंदर चले जाएंगे अंदर ले जाने वाली चीज ये सिम्रन है कभी साहिब जी मारा पहले ही कहते है सिम्रन से सुख होता है सिम्रन से दुख जाए कह कभीर सिम्रन की एक साई माह समाए एक कड़ी में कबीर साहिब ने जैसे एक सागर पूले में डाला जाता है छोटे लोटे में सागर डाला जाता है कबीर साहिब ने सागर पूरा एक छोटे बरतन में डाल दिया थाई माय समाय कैसे सिमरन किये तो वो सिमरन हमको संतों ने दिया जब हम सची दिल से एका गरता से जब हम समिदन करेंगे जिसमें तूटे नहीं समिदन आहिस्ता आहिस्ता ऐसी हालत होएगी कि जिसने वो नाम बक्षा है उसके दिल के साथ हमारी दिल जुर जाएगी उसके साथ हमारा पनेक्शन हो जाएगा कॉंटेक्ट हो जाएगा अंदर जुड जाएगा इस दुनिया में भी इंसान एक इंसान जब दूसरे इंसान को प्रेम करता है अगर उसके प्रेम में कोई गहडाई है तो बदोबदी उस आदमी को भी पता लगेगा कि मुझे ये प्रेम करता है इस तरह से जब ये शौक और प्यार और प्रेम से सिमरन करता है तो इसका परमात्मा के साथ अंदर जोड होता है और ये बड़े में बड़ी बात है हम चालिश चालिश साल पचास पचास साल बेठे हुए हैं चीष वाले, वीस वाले, दस वाले, पंगरे वाले ऐसे के ऐसे खाली क्यूंके हम सिमरन नहीं कर पाते हैं दुर भाग या है और मान है इस मोस्क अनपॉर्चुनेट और उसमें क्या मुश्किल है पांच नाम को है पांच बरस का बच्चा भी समिरन कर सकता है इस में मुश्किल क्या है? दिल चहा नहीं मरने का डर नहीं पिर उसे प्रेम नहीं शोक नहीं लगन नहीं खाएंगे पीएंगे तीन वारी खाएंगे पीएंगे एक आदमी ने मारा जी को चिठ्षी लिखा सिम्रन में नहीं लगता है माराजी ने उसको कहा तू सुबा को नाश्टा करता है ब्रेकपास्ट उसमें तो तुम्हारा मन लगता है बुपार को तू खाना लंच खाता है उसमें तो तुम्हारा मन लगता है और रात को तू दिनर खाता है उसमें तो तुम्हारा मन लगता है तो उसको क्यों नहीं सिमिरन में भी लगाते हो एक आदमी को रिटार्मेंट हुई पेंशन मिली उसने मारा जी को लिखा कि मुझे पेंशन मिली है और इतना रुपया मेरे को हर मैने मिलेंगे आपकी बया है मारा जी ने उसको लिखा भाई सुनो जो तुमारी जवानी थी वो तो सरकार ने तुमारी ले ली अब जतना वगत तेरे को मिला है अब दुन्या की कारोबार तो छोड़ो तनमन धन से शौक से सिमरन बजन करो वो संत जन हर बात में हर मौके पर वो संत जन इस बात को ले आते हैं कि ये इनसान कुछ जागे कुछ होश यार होए कुछ इसकी आँख खुले हर बात में यही बात कहते हैं मौजूद है मारा जी सरदार बादर जी बरे मारा जी बाबा जी इनके सफन पढ़िये इसके अंदर उसका निचोर क्या है उसका तत्व क्या है सिमरन भजन करना सारी बात का तत्व है सिमरन भजन करना अब हम लोगों ने ये समझा कि हम क्यों जनम मरन में फसे हुए हैं इस बीमारी का इलाज क्या है और वो इलाज सिमरन है और वो सिमरन हम क्यों नहीं करते हैं ये सब कुछ मैंने अर्ज पेश किया अब देखिए सवाय ये जो कुछ मैंने आपको अर्ज किया गुरु अरजन साहिब जी माराज ने सुख्मनी लिखी अती सुन्दर और सुख़्ों की खान है वो फुस्तक जो है है तो गरंट साहिब का बाग है उसमें पेले पेले सुख्मनी उसका नाम हुआ है और क्या कहते हैं सिम्ड़ाओ सिम्र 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 सुख़् पाओ ये सिम्रन ये कभी साहिब ने का ये सब ने का सिम्रन करो सिम्रन करो सिम्रन करो सिमिरन करो ये दिन्या दुख्वों का बंदार है एक सिमिरन के जरीए ये सुक्ष के देश में चला जाए फिर महाराइ स्री कृष्षिन ने जीता में फरमाया है यग्याना जप जप यानि सिमिरन यग्याना जप यग्ये वसम कहते हैं जितने भी यग्ये हैं उस सब में राजा यग्ये जप है कितने यग्ये हैं उसमें राज यग्ये राज यग्ये जप है जप माना सिमिरन कहां महाराइ स्री कृष्षिन कितने हजारों बर्सों की बात है उन्होंने गीता में ये फरमाया फिर कभी शाल जी महाराज कै कभी रसमिरन की ये साही माई समाय फिर स्वामी जी महाराज अपने आखरीन वचनों में लिखते हैं इस वास्ते समिरन दिया जाता है सेवक को या जग्यासू को या सादक को इस वास्ते समिरन दिया जाता है ताके ये जिन्दगी में उसको अपने जिन्दगी का भाग बना ले वे जिन्दगी में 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 ज झाल झाल बानी शिरी हलोर स्वामी जी महाराज साब जी सोता मन का जागे पाई सोपाव मैं करूब खान सोता मन का जागे पाई सोपाव मैं करूब खान यह शिरीय रूर स्वामी जी महाराज साब की बानी है आपके संबन्द में हमने अनेक बार सुना है के आप तो जनम से माल के भक्त थे यहां तक के छे साल के बालक थे तो कमरे के अंदर कमरा था उसमें लगातार बैट करते नाम और शबत की आराधना करते थे घंटों तक और यह सिलसला सत्राँ साल सक चला कोई ऐसा शुब दिन आया कि मालिक के हुकम से बसंद पंचमी के दन सत्संग आरंब किया उससे पहले भी जब आप छोटी उमर के थे तो कोई भी विद्वान आपसे जब परमारत की चर्चा करता था तो उनके उतर सुन करके दंग रह जाता था कि इस ग्यान ध्यान का सुरूत क्या है इन्होंने ये सब कहां से जाना है और फिर इन्होंने खूब नाम के और शबत के खजाने एकठे किये और अपने सद्गुर के हुकुम से खुले हाथों से उसको बांटा और हमारे लिए ये कल्यान कारी बाणी छोड़के गए है दुनिया के धार्मिक लिट्रेचर में इस महात्मा की बाणी विशेश स्थान लगती है क्यों कि उपदेश उत्म से उत्म है और भाशा सरल से सरल है जन साधारन के लिए है अब स्वामे जी महाराज फर्मा रही है कि मैं आज इस विशेश को खोल करके समझाने की कोशिश करता हूँ क्या विशेश है सोता मन कस जादे फाए सो उपाए मैं करूं भखान ये बात सुन करके हम थोड़ा सोच में पड़ जाते हैं लेकिन संतों की बाणी बताती है कि मनश तीन चीजों का कंपाउंड है एक शरीर दूसा मन और तीसा अंश इसका आत्मा है तन और मन दोनों जड़ है और उनका आधार आत्मा की किरन है आत्मा शबत की अंश है मालिक की अंश है तो जब आप सोने और जागने का ज़कर करते हैं तो इसका आर्थ ये है कि इसका संबंद शरीर से नहीं क्योंकि शरीर करके हम जागते हैं तकावट होती है हम सोजाते हैं इस चीज़ को सब जानते हैं रहा मन इस मन को हमने देखा नहीं क्या इसका रूप है क्या इसका रंग है रेकिन इसका खेल रोस देखते हैं कि ये किस तरीके से हरे एक दुनिया के जीव को अपने इच्छा अनुसार नचा रहा है पहले क्रोद का ख्याल मन में आता है फिर जो कुछ होता है हम जानते है काम का ख्याल मन उत्पन करता है और नर्कों के दर्वाजे के तक ले जाता है इस तरीके से हम मन को मैसूस करते हैं लेकिन महा पुर्श करते हैं कि अभ्यास करके अंदर प्रवेश करने से आखों से उपर चड़ने से मन की शकल भी देख सकते हो मन का रूप भी दे सकते हो अब यहां समझा रही है कि मन और आत्मा की संगत जुगों की पुरानी है और प्रोसेस बिलकुल उलट चुका है जो आत्मा परमात्मा की अंश और शक्ति शाली थी वह नर्बल हो चुकी है जन्मों जन्मों का मन उसका स्वामी बन चुका है इसलिए जहां मन जाता है मचबूरन आत्मा को जाना पड़ता है अगर एक नेक लड़की कोई गलती करके उलते आत्मी से शादी करे तो जहां वो जाता है उस बिचारी को भी जाना पड़ता है यह जन्मों जुगों की आत्मा और मन की संगत है एसोसेशन है स्वामी जी महराज कहते है मैं आज इस विच्छ को ले रहा हूं यह मन हमारा जन्मों जुगों से सोया पड़ा है क्योंके आत्मा इसके अध्धीन है इसलिए आत्मा भी दबे हुई है सुई हुई है रविदास्ती महात्मा ने अपने बाणी के अंदर लिखा क्यों तुम सोवे जाग आयाने जूठे जग सत कर जाने थोड़ा गहराई से विचारे कि आप क्या फर्मा रहे है आभास मिलेगा कि संतों का सोने और जागने से अर्थ क्या है बड़े में बड़ा विदवान साइंस्तान बुद्धी मान क्यता है मैं बहुत अलर्ट हूँ चुस्त हूँ जाकता हूँ दूसे तरफ ये महापुर्ष कह रहे हैं कि सारा संसा सोया पड़ा है गुरों कहें जगत सब अन्दा कोई गहे न घट की संधा अरे कहता है हमको आगे हैं हम देखते हैं लेकिन महात्मा कहते हैं तुम अन्दे हो इन महात्मा की एक एक सिक्षा हमारे विचार थारा को बदलना चाहती है सई दिशा देना चाहती है हमारे थिंकिन को ओवर्खौन करना चाहती है वो थारा जो हमको 84 में ले जाती है उसको उल्टाना चाहती है सत लोग के तरफ करना चाहती है और ये क्या है ये है सोने से जागना किते हैं जो सत्क है उसको तुम बुला के बैठे हो उसके तरफ तु सोया पड़ा है जोटे जग सत कर जाने जोट के तरफ जाग रहे हो कुछ जिग्यासू श्री गुरू अंगत श्री गुरू अरजंदे महराज साब के पास गए के लगे महराज संतों के बाणी के अंदर बार बार ये लिखा है जागो के जागने का अउसर है किरपा सिंद इसको थोड़ा विस्थार से खोल करके समझाए तो आपने बाणी के जरीए समझाया आपने फरमाया नैनो नीद पर द्रिष्ट विकार सिर्वन सोई सुन दिंद विचार रसना सोई लोब मीठे स्वाद मन सोया माया विस्माद इसका बड़ा गहरा अर्थ है गुरु साहिब ने उनको समझाया कि जब तु माता के गरब में था तब तुम जागता था क्या मतलब है कि उदर इतनी भेंकर पीड़ा है भेंकर खश्ट है इसका कोई साथी संगी नहीं है वहाँ परमेश्वरी इसका निर्माता और इसका संगी है और परमेश्वर शब्द रूप है और शब्द के दो पहलूप है उसमें परकाश भी है और उसके अंदर कीरतन भी है कहा जाए उसके लाख पहलूप है उसके अंदर ग्यान भी है उसके अंदर अमरत भी है उस शवद को ये बालक जो अंदर खुता है उसका परकाश देखता है उस शवद को सुनता है उसके कारण उसको ग्यान है एक तरफ उस परकाश और कीरतन को देखता है कि मेरे जान की जान है मुझे संभाल करके बैठा है मुझे बैदा किया है मुझे संभाल करके बैठा है दूसरे तरफ उस परकाश के अंदर देखता है अपना पिछला के तखास लाखों करोडों अनंत जन्मों का कि मैं कहां कहां से निकला हूँ लाखों बार मैं उल्टा माता के पेट में लटका हूँ आज यहां क्यों लटका हूँ इसको पूरा पता होता है मैंने यह यह करम किये इसके कारण में लटकाया गया हूँ और वहां उस शबत के आनंद को महसूस करता है और सोचता है कि बचाने वाली एक यह चीज़ है प्रेम करने के लाइक एक यह चीज़ है इसलिए एक हाथ चोड़ करके रात दिन अरदास करता है कि भगवन्त मुझे बहर निकाल दो यह कुंभी नर्क है और मैं बहर चाकर के एक स्वांस भी इस कीरतन को नहीं बोलूँगा इस परकाश का साथ नहीं चुड़ूँगा यह आपका सरजनखार रूप है जिसने मुझे बनाया भै जिसने मुझे समझाया भै इसको मैं एक स्वांस भी नहीं बोलूँगा अब गुरु साहिब उन्हों ने उनको क्या समझाया नैनो नीन पर द्रिस्ट विकाल कि तें बालत पैदा हो गया उनके आँखों ने जो परकाश देखा वो परकाश गुम हो गया अब आँखें जो जाकती थी वो सोने लगी वो कैसे नैनो नीन पर द्रिस्ट विकाल आँखें सो गई विश्य विकारों को देखकर माता को देखा पिता को देखा भाई बेनों को देखा कुछ बड़ा हुआ यारों दोस्तों के साथ चला दुनिया के दंदे के विश्य विकारों को बोगा गुरु साहिब समझा रही है प्यारे जब हम कहती हैं तुम सो गए हो हम तो तुम को खोल करके समझा रही हैं कि तुमारी एक एक इंद्री कैसे सो गई है सिर्वण सोए सुन निंद्र विचार किदे कानों ने अंदर का कीटसन सुना बाहर आकर की अपनी उस्तत सुनी है कोई जो अपनी उस्तत सुनना नहीं चाहता और हम दूसरे की निंद्र सुन करके खुश होते है यह मन की तबियत है कहते हैं इस उल्जन में कानों से उस शबत निकल गया निंद्रा चुगली की मौन पढ़ गई और रसना सोई लोग मीठे सुवाद रसना अंदर अमरत को चख रही थी वो यहां के खटे मिठे और अनेग बरकार के सवादों को ले करके उस अमरत के रस को बूल गई उसके तरफ सो गई और मन जो इंद्रियों का श्रुमणी है संचालक है मन सोया माया बिसमात बिसमात किसको कहते हैं जादू को कहते हैं तिलसम को कहते हैं किते हैं चारों तरफ माया की नगरी है यह जादू की नगरी है तिलसम की नगरी है सबसंगी जो परकाश के माय की अंदर रखा गया है उसको ये माया की नगरी ये जादू की नगरी अभी तक भी चपित करके बैठी है इसको सोचने विचारने और सही दिशामी चलने नहीं देती है गुरु साहिब ने समझाया तुम जागते हो प्यारे तुमारे बुद्धी के अनुसार तुम जागते हो लेकिन दुनिया के तरफ जागते हो बंधन के तरफ जागते हो विशेड़कारों और धन्दों के तरफ जागते हो तुम तो कामक्रोद के तरफ जागते हो सोए पड़ेखो उस मालिक के तरफ सोए पड़ेखो अपने अधकारों के तरफ सोए पड़ेखो तुमारा जनम सिद्ध अधकार है मुक्ती और शांती उस तरफ सोए पड़ेखो उस परकाश और केतन के तरफ सोए पड़ेखो ग्यान के उपर सोय पड़े हो अब समझाने की कोशिश करती है कि सोता मन जन्वों जन्वों का जो सोया हुआ मन है यह वापिस कैसे जाक सकता है क्या मतलब वापिस घट में प्रवेश करके जो खानत बच्चे की थी कि उस परकाश को देखना उस कीरतन को सुना उस अमरत को चखना यह कैसे हो सकता है गुर्बाणी के अंदर आया जन्व जन्व का सोया मनवा सत गुर्शबद सुन जागे जो शबद इसने बुलाया है उसका भेद इसको संच देंगे यह अपनी मैनत और हिम्मत करेगा वापिस उनको सुनेगा तो क्या होगा जन्व जन्व का सोया मनवा यह वापिस चाख सकेगा स्वामी जी महराज इस शबद को दूसरे तरीके से आरंग कर रहे है पहले जिकर करते हैं कि आंग दुनिया का आदमी सोचता है कि मैं बहर मुक्षी भक्ती करके परमात्मा को पा सकता हूँ परमात्मा के घर जाने का रास्ता क्या है परकाश का शान्ती का आनंद का अगर कोई एक सिकंड के लिए शम्ष तब्रेश कहती है कि उस नगमे को उस कीरतन को सुन ले वे वो और तरीके से कहती है कबरों के उपर बुनजार करे तो सारे मुड़ते कबर से निकल करके बहर आ जाएंगे वो मुड़ी कौन है हम है नाउन द्वारन में बंद रही अब चैन नहीं एक स्वांस ऐ सत्संगी तु क्यूं बेचैन है कि गुर्देव ने कहा कि नाउन द्वारों की उपर शान्ती है तो नाउन द्वारों का कैदी है इसलिए बंदी को कैदी को कोई चैन नहीं एक बार फिर पाप और करम में चैन नहीं बेचैनी है इसलिए जब तक हम चैन के दाइरे में नहीं जाते है शान्ती के दाइरे में नहीं जाते है जिसको गुर्द साहब यहां जागना कहते है वापने वापस अपने वस्तू को पाना कहते है अपने घर जाना कहते है यह सारी प्रोसेस के लिए दुनिया क्या करती है पहले इसका जिकर करते है पहर जिकर करते है उस असली सादन का विस्तार से जिस से के जिन्दगी के अंदर मनश जाक करके अपने घर पहुंच सकता है हम आपको ध्यान से सुने है सोता मन का जागे पाई सोपाव मैं करूब खान तीरत कारे वरत भी राखे विद्या पढ़के हुवे सुजान के तेर आम आदमी पंदहा धुंदु करम करता है और चोरी ठगी बेमानी इसका जीवन बन चुका है जूट मिच्चा फ्रेव दोखा इसके जिन्दगी का अभिन अंग बन चुका है कपट कपट की तो ये मूरती है जो ये दिखता है जो ये बोलता है जो ये सोचता है हरे के अंदर कपट है हम सब के अंदर कपट है अगर ये तीर के तरह सीधा हो जाए तो ये सीधा घर को जाएगा तो इसलिए कहते हैं अंदर धुंध ये करम के उपर करम पाप के उपर तवाप करता जाता है और अभी सुना पाप में जैन नहीं पाप खुद खाता है जैसे बिच्छू डंग मागता है और इसको ख्याल आता है कि कुछ करना चाहिए अब कुछ करने का मतलब पापों को खलका करना चाहिए और इस ख्याल से बहुत सारे लोग तीरतों में जाते हैं स्वामी जी माराज के ते हिंदुस्तान के अंदर 68 तीरत माने जाते हैं और बेसाब लोग तीरत के अंदर जाते हैं और याद रखें उसके अंदर 99 परसेंट इस ख्याल से जाते हैं कि हम बेसाब करन करते हैं जाएं उस जगा में जहां कहते हैं पाप धोए जाते हैं पाप कम होते हैं लेगन संत महात्मा हमको खुले दिल से विचारने की हिजायत करते है प्यारे पाप कौन करता है ये दन तो एक साधन है पाप का ख्याल पाप का संचालक तो मन है तुम तीर्थों के पवित्र जल को मान करके उनके अंदर नहने जाते हो नहाता कौन है नहाता तो शरीर है मन तो उसके अंदर नहाता नहीं तो मन की मेल कैसे उतर सकती है इसलिए गुरु साहिब ने इसके उपर पूरी पौरी लिखी है और आखर में लिखते हैं भरिये मत पापा के संगर ये दोपे नामे के रंग किते हैं ये जो मन है वो उस नाम परकाश और कीरतन के जरीये नर्मल होगा साफ होगा ना है थोए क्या भया जो मन में मेल समाए फिर विसाल देते हैं कबीर साय मीन सदा जल में रहे धोए मेल न चाहे में इनको निकालों काटों तंद से बदबू निकलती है सारा जीवन हर दवार में रही गया में रही दवारका में रही जल में रही चौबीस घंटे रही ये तो कुछ घंटे नहाता है वो चौबीस घंटे नहाती है ये शरीब नहाता है वास्तों में देखा जाए कि रिश्यो मुन्यों ने अभियास किया अभियास करके अपनी अपनी अवस्था के सादु होती है इसका जिकर हमारे खार सबसंग में आता है विदवान कई तरीके के होते है जो खाय स्कूल पास है उसको भी हम पड़ा लखा आदमी कहते है जो M.A.P.H.T. पास कर चुका है और लड़कों को M.A.P.H.T. बनाता है उसको हम क्या कहते हैं विदवान दोनों विद्वान है लेकिन दोनों की क्वालिफिकेशन में बड़ा फर्क है योग्यता में फर्क है इसलिए सब गुरु साहिबान को नवेश का रखे अपने इस्थान पर लेकिन मेमा उसकी है जो पन्मेशवस से एक निक है अफसोस इस बात का है कि वो आज तक नहीं मिला है मिलता तो जनव मरंड से छुटका रख हो जाता तो इसलिए आप समझाते हैं कि इन रिश्यों मुन्यों ने जो लोवर एस्ट्रिल प्लेन की हैं इन्हों ने ये नदियां अंदर देखी गंगा जमना सरस्वती उनका संगम मांसरोवर सब अंदर देखा उन्हों ने बाहर इन नदियों के उपर नाम रखा इस ख्याल से कि शायद इनका ख्याल उपर की तरफ जाए लेकिन आम इनसान हमेश लकीर का फकीर को तक है हज़ूर महराज एक बड़ी रोचख वारता सुनाया करते कि एक दूद वाला दूद में पानी मिलाया करते सारी जिन्दकी ये दंदा करता रख पाप अंदर मन मेजिस्ट्रेट है किसी से पूछने की जरूरत नहीं मन हम को कहता है तु पाप करता है तु पापी है खुद मन पाप कराता है पर फिर लात भी मारता है कि तु पाप करता है तो मन अंदर से बोलता रहता था भाई कुछ तो पच्टा चाप कर गया इश्नान करने हर दौर वाँ इसने कपड़े उतारे उस जमाने के अंदर चांदी के रुपएफ होते थे उसकी एक थेली ले ली पुन्दान वगएर के लिए और नाने गया तो थेली भी कपड़ों के बीच में रख दी हर्दवार में जो गए फोंगे उनको पता है बंदर बहुत है एक बंदर पहुँचा उसने चांदी के रुपएँ की थेली उठाई खोल करके पानी में रुपएँ फैंकने लगा कुछ आर्से के बाद उस यात्री का ध्यान गया गंगा इशनान भूल गया दोड़ता आया बंदर को भगवाया देखता है इसने मेरी उस थेली खोल दी है रुपएँ की गंती की तो आदे थेली में थे आदे पानी में डाल करके गए बोलता क्या है के बंदर बड़ा अच्छा मेजिस्ट्रेट है पानी के पैसे पानी के हवाले कर गया है और दूद के पैसे मेरे लिए छोड़ की गया है एक कहानी नहीं है यह हमको पापों के बचाने के लिए दिश्टांत है कि ए दूद में पानी मिलाने वाले क्या ए ए इनसान तुम पाप करते ही क्यों को जो पाप धोने जाते हो दूद में पानी मिलाते क्यों को कि पानी का पानी में पैसा जावे जो रिश्वत लेते है चोरी ठगी करते हैं क्या वो सोचते हैं कि हम बच्चाते हैं उनको डाक्टरों के बिल चुकाने पड़ते हैं वकीलों के बिल चुकाने पड़ते हैं उनके बच्चों का चरीतर और खिलाप नहीं रहता है हिसाब यहां भी देना पड़ता है आगे को भी देना पड़ता है और बहुत मेंगा है कोई सेट शावकार जो गएर व्याज की हमको 10-20 लाक रुपे दे जो भी एक काल काल तो कोड़ी कोड़ी का इसाब लेने वादा है और खोड़ व्याज के उपर व्याज लगा करते लेने वादा है सो इसलिए कहते हैं कि इस खियाल से जाते हो पाप दुल जाएं पाप मन कर जाएं मन को निर्मन करना पड़ेगा जीवन को सीधा बनाना पड़ेगा ये जो हमारे अंदर चारों तरफ अगनों की कीचड़ है इसको सबसंद होता है आगे समझाते हैं इस पानी से ये चीज़ नहीं मिल सकती इसलिए तो कवेश साहब ने अपने बाड़ी के अंदर लिखा तीरत जाए एक फल लेकिन वो एक फल किसको मिलता है जो पापों को धोने के लिए नहीं जाता है जो भगवन्त को मिलने के लिए जाता है कोई मिसाल श्री गुरु अमर्दास थी माराइच तीर्थों में अर्साल जाते थी सोना सत्रा बार तीर्थों में गए ये भगवन की जगा है अब जिसके निम्त कोई करता है उसको फिकर पढ़ती है एक बार वहाँ से लोट गए थे तो कोई ब्रह्मचारी सादू इनका मित्तर हो गया आप इनको घर ले आए इनको बोजन कराया तो मैं सादू पूछ था है कि प्यारे आपका गुरु कौन है श्री गुरु अमर्दास थी महराइच उस वकत इस करम कांड के अंदर थी कहने लेगे मेरा तो कोई गुरु नहीं वो सादू बहुत दुखी हुआ वो कहता है मैंने जो जन्दगी के अंदर पुंधान किया उसके उपर पानी प्र गया बगैर गुरु निकुरे का मैंने बोजन खा लिया जबर्दस्त एक चोट आ गई और इनके नीद उड़ गई इनके सारे ख्याल उड़ गई कहां है गुरु कब मिलेगा गुरु हमने सारे इतखास को सुना है कि इन्होंने गुरु साहिब की बाणी अपने भाई के बहु की सुबा को सुनी जिसने इनको श्री गुरु अंगज साहिब के चल्नों में पहुंच आया सतर साल की उमर थी संबन नी थे लेकिन गुरु के दर्बार में पानी ढोया संगत की सेवा की हदूर मारेश फर्माया करते थे उस उमर में इन्होंने अपने केस दोरे बांद करके दोरे को कील से बांद दिया और खड़े हो करके सारी राच गुरु साहिब ने बजन किया एह होती है लगन कोई शुब गड़ी आई कि सारे खजाने की चाबियां ही इनको दे गए है ये क्या है तीरत जाहे एक फ़ल साद मिले फ़ल चार रास्ते का सादू सत कर मिले अनेक फ़ल अनेक से जादा क्या कहेंगे बेशमार असंक लामहदूत ये तो दुनिया के लफस है लेकिन माफ करना उस बक्षिश को ये लफस बयान नहीं कर सकते अगर दुनिया का बड़ा कागस पर्थवी का लेकर के इनसान के गुनाहों को लिखा जाए ये पर्थवी जितना बड़ा कागस छोटा होगा हम तो चार सतसम सुनके कहते हैं हम भले इनसान है किते हैं उनको ठोने के लिए इज क्या चाहिए दोने के लिए भी ऐसा एक किमिकल चाहिए कोई शबत है, कोई नाम है जो इसकी पूरी सफाई कर देता है तो इसलिए कहते हैं इसका ख्याल इर्थों के तरफ जाता है बेड़ चाह लखे, बसें जा रही है, लोग जा रहे है चलो कुछ ना कुछ तो फाइदा पूगा फिर कहते हैं बरत रखते है अब ये बरत की जो पृत्था और रवाज है ये बहुत पुरानक है और कोई तिखार होते थे उन पर बरत रखे जाते थे उसके पीछे भावना ही कुछ और थी कि हम टीसों दिन खाते रहते है एक दिन का नागाख हो जाएगा, फाकाख हो जाएगा पेट को आराम मिल जाएगा सोचे बाबु, इतवार को छुटी सरकार ने छोट सोच विचार की रखी है कि इसको कुछ आराम करने के लिए वकत मिले कुछ अपने नेजी काम संभालने के लिए वकत मिले पेट के उपर, पेट के अंदर दिन रात जाता रहता है डॉक्टर भी कहते है महात्मा दूसरे तरफ कहते है पेट को आराम रखने के लिए अगर बरत रखा जाए तो बहुत अच्छा सियत के लिए लेकर इसकी अंदर कोई अच्छात्रिक वैल्यू नहीं है उस समाने के अंदर इस समय को किसी और तरीके से प्रियोग में लेते थी क्या करते थे कि रसोई को ताला लग जाता था कुंडा लग जाता था बंद खो जाती थी और बाकी वकट जो दिन भर का था वो भजन कीज़तर में लगाते थे मालक के याद में लगाते थे बरत का असली परपस तो ये था कि एक दिन इसी बहाने फुरसत का मिल जाए लोग शराब खाते थे मास खाते थे शराब पीदे थे आज भी देखो शराबी है मास खाने वाला है कहता है फलाना किती है फलाना वार है आज भई नहीं खाना कै क्या ओर दिन बगवान ने बनाया और बाकी दिन किसी और ने बनाया ये तो उन पंडितों की अटकल थी ये तीसों दिन खाता पीता है चलो इसी बहाने दाता मारा थोड़ा बोच बच जावे ये जो बरत की परत्था है इसके पीछी फिलोसफी है कि इसको फुरसत मिले पेट को आराम मिले और इसका जो स्पेर टाइम है फुरसत की घड़ियां का है वो मालक के भक्ति और चिंतन में निकली लिगन आज इन तोहारों के उपर जुआ के लिए जाती है इनके उपर शराप पिया जाता है टीवी पे प्रोग्राम खोते है खुले आम सेर किया जाता है एक तरफ तो रोटी सबजी नहीं खाय जाती है तरह ताके खुए और बर्फिया खाय जाती है हमने हर चीज को तोड़ मरोड दिया है टिस्ट कर दिया है उसके परपस को खतम कर दिया है कि आम इनसान अपने मन को जगाने के लिए कि अपन मात्मा के निस्टीक जाने के लिए ये सादन करता है या तो गरंथों पोथियों का सहरा लेता है विद्या पढ़के वे सुजान किते हैं सब तरह के गरंथ पोथियां पढ़ते हैं इसके अंदर माफ करना आलिम, फाजल, गुनी, ग्यानी, सब आते हैं प्रोमण, पंड़क यो अपने आपको श्रोमणी कहलाते हैं विशीश कर वो इसमें आते हैं सब तरह के शास्तर पढ़ते हैं अर्थ कर उसका पठन पाठन करते हैं चैके ते हैं उसमें कुछ नहीं रखा इसलिए करते थे पंड़क के हमारा ख्याल भगवन्द के तरफ जाए भगवन्द के तरफ ख्याल जाता है तो जाता तब है जब हम उसको देखें जो भगवन्द से जुड़ा हुआ है किसी गरंद पोती ने महात्मा नहीं बनाया सारे गरंत पोथियां महात्मों ने बनाए चार, अठारा, नव पड़े, खट पड़ खोया मूल सुरत शबद चीने बिना जो पंची चंदूल चंदूल एक चड़िया खोती है जिस भी जानवर की बोली सुनती है उसकी नकल कर लेती है किते हैं जैसा वेदों शास्त्रों में पड़ा औरों को ग्यान कर दिया क्या पराई चुपीदारी करी घर के अंदर काम क्रोध जैसे डाकू बैठे है वो अमरत को लूट रहे है ये बुद्दू बहार चक्कर रगा रहा है सो इसलिए आप समझाते हैं गरंतों पोत्यों को बड़े आदर से रखना है इस वोगत भी किसी गरंत को हम सुन रहे है गरंतों हम हाँ पुष्यों ने बनाए है और ये बचन मालिक के बचन होती है संतों के बाणी में बड़े ध्यान से सुनना चाहिए लेकर अगर ये स्वामी थी महराज का शबद जो हम आज सुन रहे है सुबा को पड़े शाम को पड़े रात को पड़े दस साल पड़े क्या हमारे अंदर परताश आएगा हमारे अंदर शांती आएगी जो ये बता रहे है जो ये सिक्षा दे रहे है अगर इसकी अनुसार करेंगे तो मनुरत पूरा होगा आपको आगे सुने आपको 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 जपी मिलेंगे कोई नाम जो उनको पवित्तर लगता है सारे दुनिया के गरंद पवित्तर नाम से बढ़े मुसल्मान अपने गरंदों के नाम जपते हैं हिंदू, जैनी, इसाई से बनाम जपते हैं कहते हैं फिर तब करने वाले हैं तबी क्या करते हैं, जो तपस्या करते हैं वो शरीर को कष्ट देते हैं तपो बल जिसको कहते हैं क्या करते हैं, सर्दी के महीने में ठंडे पाणी के अंदर खड़े खुजाएगे महीना, दो महीना अपने शरीर को कष्च देंगे ऐसे होते हैं जो चारों तरफ आग जला लेते हैं और सूरज के अंदर आँखे खोल कर के सूरज के तरफ देखते हैं पांचमी वो आग हो गई सोचते हैं कि मन ऐसे करने से दर्मल कोगा कीलों के जस्ते होते हैं उनके उपर सौने की कोशिश करते है एक बहाँ को उपर खड़ा कर देते है तीन महीने वो बहाँ उपर रहती है ऐसे करने से तन को कश्ट देने से स्वामे जी माहरच केते हैं मन कैसे नर्मल हो सकता है करम मन कर रहा है सदा बिचारे शरीर को मिल रही है ये तो उल्टा क्रम है मारा जी एक रोचक वारता सुनाया करते थे कि एक माई ने एक बंदर रखा था और माई ने एक बिल्ली रखे थे उसने रोटी पकाई उसको भूक लगी दई लेने बजार में गई जब वापस आई देखती है कि रोटी आंको उस बंदर ने क्या की रहा था कि अपनी रसी दिली करके सब रोटी आ खा दी थी और बिल्ली की रसी काईम खोल दी थी अपनी वापस गले में डाल दी माई ने सोचा कि ये शरारत सारी इस बिल्ली की है मेरी रोटी आ खाने लगी डंडा लेकर के जब उसको पीटने की लगी तो च्छत पर पडोस की च्छत पर कोई आदमी खड़ा था उसने सारा खेल देखा कहता है माई रोटी खाने वाला और असी बांद के भला मानस को उसकोने में बेटा है उसको पीचना है मन को कोई इसमें सजा नहीं मिलती है तन को कष्ट बुद्ध भगवान ने अनंद दिये लेकिन बुद्ध भगवान कब बने जब गया में गए पेड़ के नीचे बैटे आखें बंद करी ज्यान किया सिमरन किया अंदर में परकाश आया ज्यान आया और फिर अपने प्रवच्चनों में निश्यद किया इस शरीर को कष्ट देने से कभी मन काबू नहीं आता है फिर कहते हैं मौन रखने वाले हैं जिबान को पट्टी बांद देते हैं अब उन से कोई बात करो तो यह इशरा करेंगे या कागस पेंसल पर लखेंगे एक मौनी मिला ट्रेन में बोलता ही नहीं था अब मौनी क्यों हुए कागस पे लिपता है बीता का ग्यान पूछने वाले ने उनको कहा अगर कृषिन भगवानी मौन रख देते तो गीता हमारे पास कैसे आती तो कोई जवाब नहीं पर आइज मौन रख देते तो यह बाणी हमारे पास कैसे आती डाक्टरों से पूछो आम आदमी सोच सकता है कि यह मनुश का शरीर परमात्मा ने अपने रूप पर बनाया है इसके अंदर कोई ऐसा अंग नहीं रखा है जिसका कोई परपस नहीं कोई यूटिलिटी नहीं जिबान मालक ने बोलने के लिए दे है इसका अर्च ये है कि इसको सही दिशा के अंदर काम मिलो कम में कम बोलो मौन रखने से शरीर की शक्तियां कंजर्व होती है लाव होता है लेकिन सच्चा मौन मन का है मौन रखने से शरीर की शक्तियां कंजर्व होती है लाव होता है लेकिन सच्छा मौन मन का है मन का मौन कब खुद तक है जब मन को मतलब की चीज़ मिल जाती है मन क्या चाहता है लज़त, सवाद, रस जब नाम की कमाई करके इसको अंदर शबत की लज़त मिलती है समझाएंगे स्वामी जी अगे कि सभी लस्तों से इस्थिफा देता है इसलिए गुरु साइब, इसलिए खबीड साइब ने लिखा मन मस्त हुआ तब क्या बोले ये दिन को बोलता है राद को बोलता है सुपनों में बोलता है इनसान की जबान बंद होगी जब ये मन गुरू के नाम के कमाई में लगेगा जन्राद सिमर्ण करेगा ये खामोश हो जाएगा वाद विवाती विश्गना बोले बहुत उपाद दुनिया की उपादिया ज्यादा बोलने से होती है 99% संत दावा से कह सकते हैं कि कम हो जाती हैं अगर ये जबान पर कंट्रूल रगे कम बोले मतलब की बात करे प्यार से बात करे इन संतों ने करके दिखाया कितनी मधुरवाणी इनके रसना से उतरी कितने प्यार के बचण सत्संद के जरीए समझाते हैं ये भी तो जबान है देखा कोई पेड जो कड़वा फल भी देता हो और मीठा फल भी देता हो ये पेड है और हमारे पास है और वो हमारी जबान है इसी जबान से गोलिया हम चलाते हैं तीर चलाते हैं बर्षया चलाते हैं किसी जिबान से संथ अपने नजर से और वचन से जीवा को खायल करते हैं उनको परमारत में लाते हैं मालक के भक्ति के रहा के अंदर लाते हैं वे जिबान है अगर घर में मातानी चाकू रखा है सबजी काटने के लिए और बेटा अपनी उम्रे काट देता है ना मा का दोश है ना चाकू का दोश है बच्चे का दोश है जिस तरीके से हम इन चीजों को तोर मड़ो करके ट्विस्ट करके काम में लेते हैं स्वामी जी मारत प्रारम में इस चीज़ को समझा रहे है कि जबान काम में लेने के दिए किसी से हमदर्दी करो, प्यार की बात करो, उसको मालिक के तरफ चलने के प्रेणा करो, उसको नेकी के रा बताओ, उसको नेक सला दो, यह नहीं के पट्टी बांद करके रखो. इसलिए आप समझाते हैं, यह है कृत्रम सादन, मन की उपच, मन के बनाई कोई, जिनके अंदर आम दुनिया के लोग से हुए, इन संतों की बाणि, सत्संगी कहता है, यह सब बातें मैं जानता हूँ, मेरे लिए यह कोई मतलब रखती नहीं है, लेकिन संतों के लिए सारे हम सत्संगी कैसे बने, यह सत्संगी कभी पूछता नहीं है, हमने जब ऐसी बाणि सुनी, जब ऐसे प्रवचन सुने, तब इन रस्म रिवाजों से हमारा ख्याल निकला, हो सकता है कि एक सत्संगी नया सत्संग में आज आया को, उसकी जिन्दगी इस तरिके के शबद बद सकते हैं, जीवन की सई दिशा दे सकते हैं, वो किसी को जा करके समझा सकता है, इसलिए संतों की बाणि के अंदर सरकिसम के शबद हैं, और उनका डेफिनिट पर्पस है, कि ये दुनिया के लोग कहां बटक रहे हैं, इनकी बटकना बंद हो, सई मारिक पर आएं, अब अपन ये तजर्बे से बताती है, कि सही मारिक क्या खेश हैं, अब जब तप संजम गोविदी तारे, तो भी ये मान या गान आन, खोजत खोजा, आसे उपालां, मौतक कीने, तो भी ये मान या गान आन, कहते हैं, भाई, सुनी सुनाई बात नहीं है, ये हम ने किये, अस उपाए हम भोव तक की, सौमे जी माराज अपने लिए कहते हैं, कब की ये, जब 6 साल के चोटे बालक थे और वक्ती की, तो कब की ये, जैसे पाप लाखों जन्मों के कट्थे हो रहे हैं, ये भक्ती जो इ आमें जी महराज इस जनम में थे, ये भक्ती भी अनेट जनमों की रगड़ है, किते हैं जब हमने इस भक्ती के मारग के अंदर आये, तो ये सारे साधन प्यारे हमने किये है, तो भी ये मन जगा न आन अंदर में कोरे के कोरे रहे अंदर में कुछ नहीं मिला ज्यान ज्यान कुछ नहीं मिला हमने श्री गुरु अज़न दे महराज का एक प्रसिद शबत सक्सन के अंदर सुना होगा पाट पड़ियो बेद विचारो निवल विहंगम सादे उसमें गुरु साहिब क्या कहते थे हैं प्यारे प्यारे किसको कहते हैं जो ये सादन कर रही है प्यारे इन बिद मिलन नजाई मैं की एक करम अनिका इस संतों ने अपने बाणी की अंदर कोई सुनी सुनाई बात नहीं लिखी है किसी और का तजर्वा नहीं लिखा है अपना अन्बाव लिखा है इस जनम में गुरु अर्दन दिर महराश साथ ने तो सिर्फ नाम की कमाई गी थी लेकिन कहते क्या है प्यारे इन बिद मिलन न जाई मैं किये करम अने का तरह तरह कि मैंने ये करम कांड किये है जिन्दगी बड़ी कीमती है जो निकल गई वो वापस नहीं आ सकती कितनी बच्ची है साथ, दो साथ, तीन साथ, दस साथ उसका पूरा फाइदा ऐसे उठाओ अगे समझाते है आसे उपाव हम बहतक कीने तो भी ये मान ये गान आने खोजत खोजा साथ गुरु पाए उन्य जोकती सही परमाने सट संग करो, संग कुशेगो, कड मन करो, कुरु बाने जहते हैं कि आखर ग्रंथों पूठ्यों को ध्यान से पढ़ने से अगर आज हम इस शबत को ध्यान से सुन रहे हैं तो आप हमारे पाउं सही मारत पर लाने की कोशिश कर रहे हैं खोजद खोजद सद्गुरु पाया कहते हैं फिर सद्गुर के खोज में लगे क्या हमने विद्या पाई है किसी विद्वान से किसी टीचर से किसी प्रोफेसर से और कितना समय लगाया खै कितने विद्वानों को सुना खै कितनी मेहनत की है कितना समय दिया खै ये तो दो चार मातमों की कथा कान ये सुनके कहता है दुनिया में सादु ठग है सब सौरती है क्या ये कोई पढ़ाई का तरीका होता है दुनिया में कांग करने का तरीका होता है या इसलिए आप दो बार लिखते है खोजत खोजत कि बे अंत खोज की खोज किस चीज़ की जाती है ये जनम वरण के कलंक मिटाने का जो संकलब करते है वो खोजी कहलाते है खोजी वै कहलाता है जो खोज खोज करके मर जाएगा लेकर खोज को नहीं छोड़ेगा ऐसी खोज की श्री बाबाजी महराज ने और उन्होंने इस महात्मा के चर्णों की शरन ले खुब उन्होंने आराम की कमाई की पेड़ के नीचे बैट करके दिनों तक रोटी नक्खा करके अभ्यास किया उसका लाव आज हमें सारे दुनिया के कौने कौने के अंदर उस बाबा जी महराज की अभ्यास का और प्रेम का लाव उठा करके अनंत जीव अपनी जिन्दगी सफल कर दे क्योंकि एक सई मार्ग पर आया और निश्टा से उस सई मार्ग पर चला उसका अनुसरन किया सुना जाए तो एक शबद काफी है सुना जाए तो एक बचन काफी है नहीं तो पता ने कितने निकल गए कितने शायद और निकल जाएंगे सो इसलिए कहते हैं सद्गुर के चर्णों में पहुँचे और सक्संग के चर्णों में पहुँचे तो सदगुर ने क्या किया किसी बहाने इंसान संतों की चर्णों में पहुँच जाता है कोई कहेगा संत की निशानी क्या संत की निशानी एक है कि उसके सक्संग के अंदर शबत का नाम का जिकर आएगा पाँच शब्दों का, पाँच नामों का जिकर आएगा वहाँ ऐसा संथ महात्मा कोई बाहर मुकी किर्या नहीं बताएगा ओ एगा ओ शबद तिनके-तिनके के अंदर है तेरे भी अंदर है और आँखों से उपर शिवनेतर में मिलेगा शिव नेतर आँखों के बीच में एक आँख है जो अंदर काम करती जब तुम उस जगा पहुचेगा सिमर्ण करके दुनिया की याद को मिटाने के लिए मालक के नाम का सिमर्ण देती इसको मिटा करके तुम वहां पहुचेगा ये शरीर मुड़दा हो जाएगा तुम एक नए शरीर में अंदर से निकलेगा जिस शरीर से तुम अंदर में निकलेगा उसकी आँखें अंदर काम करेगी उसके कान अंदर के आवास सुनेगी किते हैं सक्संग के अंदर संतों के इस बात का जिकर अता है बाकि उनकी बाहर की निशानिया ये हैं कि कभी भी करामत नहीं दिखाते श्री गुरु अर्जंदेर महराइश साहब ने तत्ती तवे तवे पर बैठ करके सब कुछ बरदाश किया जब में आमीर कहता था कि मैं इन सब को बरबाद कर सकता हूँ तो गुरु साहिब ने क्या फर्माया तेरा भाणा मीठाना करामत नहीं जानते हम रखे इस कसोटी पर फिर वो कुछ नहीं जाते हैं कुछ नहीं लेते हैं जिसने लिया उसने हमको कुछ नहीं देना जिसने माते टिकवाए उन्होंने कुछ नहीं लेना वो कुछ भी नहीं चाहते हैं, इज़त नहीं चाहते हैं, वो हमारा कल्यार चाहते हैं, हमारे को देना चाहते हैं, हमको उठाना चाहते हैं, हमको घर पहुंचाना चाहते हैं, यह चाहते हैं, दुनिया की कोई होना चीस नहीं चाहते हैं, गरिस्ती होते हैं, सोसाइटी पर ब जैसे जल में कमल निरालम मुर्गाई निशानी सुरत शबद भौसागर करिए तू इस भौसागर को तर जाएगा गुर्णानिक ने कब कहा जब खूद तैर गया नानिक नाम बखा गी नाम को पकड़ेगा इस भौसागर से पार हो सकता है ग्रिस्त में रह करके कैसे सुरत शबद भौसागर करिए जो सुरत तेरी पाओं के तलियों से ले करके आँखों के चोटी तक खैली हुई है इसका पहला स्टेज आँखों के बीच में है वह एकागर करना है किते हैं सत्संग में ये सारी बाणी को खोड़ करके समझाते हैं ये संत महात्मा बाणी जो छोड़ के गए है ये पीछे आने वाले महात्मा के लिए भी छोड़ के गए कि वो जब महात्मा आता है तो अपनी बाणी नहीं लेता है स्वामी जी महरायन ने अपने जिन्दगी में अपनी बाणी कभी ने लिए बलकि उन्होंने अपनी बाणी तो आखर में लिखी है सो भी जब सक्संगियों ने बहुत आग्रे किया है नहीं तो ग्रेंट साइब की बाणी, कभीर साइब की बाणी, तुलसी साइब की बाणी आप लिया करते थी जब इन मखात्मों की बाणी लेकर के सुफी दर्वेशों के कलाम लेकर के अंग्रेदी मिस्टिक्स के कलाम लेकर के समझाया जाता है तो सुनने वाला इस नतीगे पर आता है कि ये रब्भी डिजाइन है ये नैचरल साइंस है परमात्मा का बनाया हुआ नियम खे देको सारे संतों ने इसको बार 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 दोहराया है तो उस वरत्वार संतों को सुन करके मन में तसली आती है वरोसा आता एक है कि जो ये बता रही है उस सई हे अपने तरफ से कुछ नहीं किएती है और इसके अदीन किली अरदास करता है और गुर्देव किसी शुँब गड़ी मे इसको नाम दान देते हैं इसको गुरु परिशाद देते हैं परिशाद की कोई कहीमत नहीं दान खुशी से दिए जाता है उसकी कोई कहीमत नहीं क्राइस ने अपने कमाई वाले सिर्कों को कहा जब चलने लगा freely you have received, freely give मैंने आपको मुफ़त में दिया है आप इसके कोई कीमत नहीं रखना इसको मुफ़त में बाढ़ना जिते हैं बाहर से भी इन संतों की ये निशानिया होती है लेकिन उनकी पिर्मक निशानी ये होती है जब ये अरगास करता है इसके जोली में वो नाम लफस नहीं है वो तो खजाना है और वो अंदर बैठ जाते है हजूर मारे सारी जिन्दगी ये समझाते रहे शबद गुरू कभी जो भूलो के देधारी गुरू होता है शबद गुरू सुरत दुन चेला और वो मुहर जो लगी है उसका वास्ता तेरे शरी से नहीं है तेरा शरी चूट जाएगा लेकिन मुहर नहीं मिटेगी ये मुहर सुरत पर लगी गई है वो सुरत को घर पहुँचा करके छोड़े दी इसलिए कहते हैं ये अटूट रिष्टा है ये कोई खाने पीने का रिष्टेदारी का रिष्टा नहीं है ये अज्यात्मे का रिष्टा है कहते हैं उन्होंने खोर करके ये सब चीजें सत्संग में नामदान के वकत समझाई क्या समझाई गुरू को सेवो गुरू की सेवा करा गुरू की सेवा क्या है कि अमरत वेले उठकर के अपने श्याल को मालक के भगदी के अंदर रखना मालक ने लाखों लाखों नियामते हमको दी है एए बंदा बेश्चुक्रा तू उसके शुक्र करने के लिए सुबा को उठकर के साइं के दरगा में सबने जुकाता है बंदगी नहीं करता है तो शेख फरीद क्या कहते है जो सिर साइं नानवे सोसर दीजे काट पिछले इत्वार को पर्टु साब ने का जो सिर साइं नानवे बेहतर कदू होए है हमने सुना था किते हैं संथ चोट मारने में क्या कमी रखती है क्या कसर रखती है इसलिए बगएर नागा के प्रेम से प्यार से बैठो अपने शरीर को भूल जाओ संसार को भूल जाओ मन पे कोई बोज नहीं रखो दुख सुख दुनिया के बादल घूनते रहते है प्यारे इनके खोते हुए डुपकी लगानी है अंदर डुपकी लगानी है शबत भी लगानी है नाम में लगानी है और फिर प्रेम किसको कहते है जिसे हम प्रेम करते हैं उसको एक खड़ी मी बूलते है चोटा सा लाल पेदा होता है मा को 24 खंटे याद होता है पूछे मा क्या उसने गुरु के नाम को इस तरीके से याद किया है पिर क्या उमीद रखती है हम क्या उमीद रखते है चलते फरते खाते पीते कोई छुटी नहीं थी चलते फरते खाते पीते सुवत जाकत बिसर्ण जाए ये प्रेम है कि जिस प्रेम के टुकड़े करके तुमने संसार में फैलाए के ये सब गुरु के हवाले करो मन बेचे सद्गुर के पास तुमने दुनिया के अंदर मन को बेचा है तिस सेवक के कारिज रास तेरा कारिज रास नहीं हुआ उसका होगा जो टोटली सब तरफ से सिमर्ण के जरीए अभियास के जरीए सब जगा से प्रेम हटा करके गुरु के नाम के साथ रखेगा के तेरे ऐसे करते हुए अगर तेरे को तन और मन कुर्बान करना है प्यारे खुशी खुशी से कुर्मान करो हमारे लिए सत्संग में पहुँचना मुश्कुल सेवा करना हमारे लिए मुश्कुल और सेवा करता है तो भी ऐसी करता है जिसमें शरीर को कम में कम तकलीफ हो कपड़े कम में कम खराब हो जो अच्छी सेवा मैं तो पंडाल की सेवा लूँगा पंडाल की सेवा में सोचता है कपड़े साफ कोई मैनत खास नहीं है फिर मिट्टी की सेवा कौम करें किते हैं जो सेवा यह खुशी से की जाती है उसमें कोई नियम नहीं है जहां नियम आया उससोदा हो गया उस्वड़ से प्रीम नहीं हुआ किते हैं तन को कुर्बान करना क्या है कि इसके अंदर शराब नहीं डाला मास नहीं डालना नाम लेने से पहले वाइदा करता है लेकर फिर हकलाल का टुकड़ा टाँ चोरी ठगी बेईमानी का टुकड़ा अंदर लेना इस शरीर के अंदर बैठ करके किसी को सुक देना इस शरीर के अंदर बैठ करके साथ संदत की सेवा करके अपने आपको बढ़भागी समखना कि तन को कुर्बान करना करे और तन सही रूप में कुर्बान तब होता है जब धर्दें होती है सुन सुनाट होती है हाथ पैस सुन होते है धर्ण सुन होता है ये शरीर को कुर्बान करने की प्रोसेस है मन जब तक मन कुर्बान नहीं करेगा तन की कुर्बानी तो होई नहीं सकती इसका मन संक्मत में नहीं है उसका तन भी एक बराए नाम सक्संग के अंदर बैटा है इस वकत भी ऐसे बेहने बाई सक्संग के अंदर बैटी है जो सब बातों को सोच रही है और शरीर करके सक्संग में बैटे है किते हैं इनको कुछ नहीं मिलना है ये तो कुर्बानी का मारिज समझाते हैं कि ये मन कैसे जाक करके उस पर मेश्वर के घर के तरफ चल सकता है कैसे आत्मा अपने सूर्श के अंदर लीन हो सकती है सत संग कारो संग को सेवो तनमन कारो कुर्बाने सत गुर्शाग सुनो गगना क्यरे चेत लगाओ अपना प्याने जागत जागा अब मन जागा चुठा रागा जहान मन की बदक मिली सुरत को दोनो अपने मेरे समान बिना शाग्द ये मन नहीं जागे करो चाहे अने करता गे यही उपावर साट कर गाया और उपावर न कर परमान बिर्था बैसर बितावे अपनी लगना का बीठ खान संत बिना सापट के डोले बिना संत नहीं शाग्द पिछान शब्द शब्द मैं शब्दै गाओं तू भी सुरत कर लगा देता ने कर पावे चारा से छोटे जल्म मरन की होवे हान रादा सामी का हैं बुझाई बिना संत सापट के खान अब समय के ख्याल से हमने बाकी हिस्सा सुन लिया किते हैं जागत जागत अब मन जागा जैसे जैसे आँखों से उपर जाएगा ये मन की नीद खुलनी शुरू हो जाएगी ये जागना शुरू हो जाएगा और फिर क्या होगा जूठा लगा जहान किते हैं अब सक्संगी बे सक्संगी सारे कहते हैं ये दुनिया दोखा है जूटी है पना है लेकिन उसके बावजूद भी इसके साथ चिपके हुए है किते हैं सई रूप में जूटा जहान तब लगता है जब ये सचा जहान देखता है और वो ये आँखों से उपर जाता है कभी सभी ने क्या लिखा हीरा खात चड़ा अनमोलक छूट गई संसारी ये संसार की कोड़ियां बंगा तु नहीं छोड़ सकेगा लाख कोशिश करो अभी तक नहीं छूटी है कि माया तो तुझे इन कोड़ियों से खिला रही है जब बच्चे को मा खिलाती है ये तब छूटेगी जब हीरा खात चड़ा अनमोलक अंदर में ओ हीरा मिलता संतों ने केवल लफज इस्तमाल किये है हीरा महंगे में महंगी चीज़ होती है इसलिए कहा हीरा खात चला लेकिन तुल्जी साहिब ने क्या लिखा किते हैं हीरा तो दामो बिके शबत का मूल न तो समझाने के अंदर कोई कमी नहीं कर किते हीरे को जब जो जो यरी बेचे गा तो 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 उपर बेचे गा जिन माफ करना ये अतोलक है ये अमोलक है जिस शबत की मैमे माना करता हूँ दीरे दीरे नरमल करके आत्मा को ये घर पहुचा देता है और ये मन अपने मैन के अंदर समा जाता है आपने फुरमाया क्या एबरेम की अंच है इब्रेम में खुशी देख लेता है आत्मा रिलीस हो जाती है वो सतना में समा करके अपने घर को पा लेती है कि ते यह सचा जागना मैंने कोई कमी और कसर नहीं रखी स्वामी जी महराज कहते है समझाने में कि तुम सोए पड़े हो कैसे जाब सकते हो अपने वस्तु को पा सकते हो अपने परंपिता के दर्शन कर सकते हो विदी पूर्वक आपने खूल करके समझाया करपावे चाप राशी छूते जनम मरन की होगे हाने रादा स्वामी कहें बुजाई बिना छंत सापटके खाने रादा